हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आपका सेट का पेपर बहुत अच्छा गया होगा। मैं Ravikant Sharma, CLC Sikar team physics। आप अभी अपन सो सोल्व करने वाले बेटा फिजिक्स PAPER SOLUTION। चलिए देखते हैं किस तरीके का पेपर था और उसका एनालिसिस करते हैं। देखिए बेटा ध्यान से, जो पेपर अपने पास में गिवन है उसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, a body have mass 4.732 gram and volume 2.58 centimetre cube. According to significant figure the density of in gram per centimetre cube में हमें बताना है कि इसकी डेंसिटी क्या होगी। तो बेटा हमें पता है डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो अपने पास में होता है rho is equal M upon में वी। तो अपने पास मास किसमें है, ग्राम में है, ये कितना हो गया 4.732 हो गया। और अपने इसमें वॉल्यूम की बात करें तो 2.58 हो गया। तो जब अपन इसको देखते हैं, इसमें डेंसिटी की बात करें तो इसकी डेंसिटी कितनी होगी, दोनों को डिवाइड कर देते हैं। तो ये अप्रोक्स जब देखते हैं अपन तो ये वैल्यू अपने पास में आ जाएगी 1.8735 अप्रोक्स कुछ ऐसे आ जाएगी। अब यहाँ पे एक बात कीजिए, क्योंकि हम सिग्निफिकेंट पूछा गया है तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है बेटा। देखिए ध्यान से कि हमें यहाँ पे देखना है कि इसमें, इसमें कितने सिग्निफिकेंट नंबर है, तो इसमें हम बात करेंगे, इसमें है 4, सार्थक अंकों की बात करें इसमें कितने हैं, 3 है। तो अपने पास जो भी आंसर आएगा उसमें मिनिमम, जो मिनिमम सिग्निफिकेंट नंबर है वही अपना सॉल्यूशन होगा। तो इसका कौन सा हो जाएगा, अगर ध्यान से देखें तो इसमें सिग्निफिकेंट नंबर इसको लिखें तो ये हो गया 1.83 और इसका आंसर कौन सा हो जाएगा अपने पास में, फोर्थ आंसर हो जाएगा, क्योंकि मिनिमम सिग्निफिकेंट नंबर हमें याद रखना है। इसमें अगर हम मल्टीप्लाई या डिवीजन करते हैं तो वहां पे मिनिमम सिग्निफिकेंट नंबर हम यूज करते हैं। आई होप फर्स्ट क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए बेटा बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। जो सेकंड क्वेश्चन आपके पास में गिवन है, a physical quantity is x, a square b cube upon में c, percentage error of measurement in A B C are 1% अपने 3% and 4%। The maximum percentage error of value x, x में मैक्सिमम परसेंटेज एरर क्या होगी? तो सिंपल बेटा एरर से रिलेटेड क्वेश्चन है। देखिए क्या होता है, ए बी सी के मापन में हमें त्रुटि बतानी है। तो देखते हैं एक्स के मापन में, एक्स में एक रिलेशन दे रखा है, x is equal a square b cube upon में सी। तो ये परसेंटेज एरर का फॉर्मूला क्या होता है, डेल एक्स अपॉन में एक्स, पावर कहाँ जाती है, आगे आ जाती है। तो ये हो गया 2 डेल्टा ए अपॉन में a plus 3 delta B upon में b plus delta C upon में सी। अब जो भी बेटा ए बी और सी में एरर दे रखी है उसकी वैल्यू पुट कर दीजिए। देखिए यहाँ पे ध्यान से वैल्यू पुट करने के बाद में क्या आंसर आता है, तो ये हो गया 2 इंटू, अगर बात करें इसकी तो ए में कितना हो गया 1% दे रखा है, 3 इंटू बी में कितना दे रखा है 3% दे रखा है, और सी में बात करें तो कितना है बेटा 4% है। तो ये कितना हो गया 9, 9 और 4 कितना हो गया 13, 13 और 2 कितना हो गया 15। तो आंसर कितना हो जाएगा इसका 15%। इसका आंसर कौन सा हो जाएगा हमारे पास में 15%। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 की।
हमारे पास में क्वेश्चन नंबर थ्री गिवन है, two vector A and B are mutually perpendicular if A two I minus three J and B will be. तो हमारे पास में परपेंडिकुलर की कंडीशन होती है बेटा, आपको सबको पता होगा परपेंडिकुलर कंडीशन होता है ए डॉट बी, इनका जो डॉट प्रोडक्ट होता है वो किसके इक्वल होना चाहिए, जीरो के इक्वल होना चाहिए। तो हम बोल सकते हैं कि ए बी के क्या है, परपेंडिकुलर है। तो चलिए बेटा यहाँ पे देखते हैं कि कौन से दो वेक्टर ऐसे हैं जो परपेंडिकुलर, उनका डॉट प्रोडक्ट किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। तो देखिए ध्यान से, किसका डॉट प्रोडक्ट जीरो के इक्वल होगा, हमारे पास में ए गिवन है, ए की जो वैल्यू गिवन है वो हो गई हमारे पास में two I minus three J. तो अगर अपन बात करें किसकी, बी की, तो बी हमें एक ऐसी वैल्यू लेनी पड़ेगी जिसका डॉट, तो हमें पता है आई को अगर जे से करते हैं, आई का डॉट प्रोडक्ट के के साथ में करते हैं तो कितना आता है, जीरो, मतलब सिमिलर की बात करें तो आएगा वन। अगर I डॉट आई की बात करें तो कितना आएगा, वन आएगा। बट I को जे या आई को के से करेंगे तो कितना आएगा, डॉट प्रोडक्ट जीरो आएगा। तो अगर मैं यहाँ पे के से मल्टीप्लाई कर दूं आई को तो भी जीरो हो जाएगा और जे से कर दूं तो भी कितना हो जाएगा, जीरो। तो मैं बी की वैल्यू क्या ले लूंगा, के ले लूंगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा डायरेक्शन के वाला आंसर अपना सही हो जाएगा। तो ये अपने पास में इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया, तो इसमें आंसर होगा फर्स्ट। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे अपने पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है वो गिवन है a body is falling at rest position. कोई बॉडी है जिसको रेस्ट पोजीशन से <coughs> गिराया गया है। अगर कोई चीज रेस्ट पोजीशन से गिरती है तो बेटा उसकी इनिशियल, अपने पास में इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो होगी। The ratio of distance travel in first second and third equal interval of time. तो फर्स्ट सेकंड और third equal interval of time में इसके द्वारा ट्रेवल डिस्टेंस कितनी होगी। तो सिंपली अगर अपन अगर वन सेकंड में टू सेकंड और थ्री एंथ सेकंड वाला फॉर्मूला यहाँ पे यूज करें तो हमें टाइम इंटरवल में ट्रेवल डिस्टेंस का पता चल जाएगा। अदरवाइज आप S, S is equal U T plus half A T square, A की जगह जी, क्योंकि वर्टिकली क्या हो रही है, डाउनवर्ड हो रही है, नीचे गिर रही है, तो इससे भी आप ले सकते हो, पर वहां पे आपको S two minus S one करके सोल्व करना होगा। यहाँ पे अगर अपन सिंपल जो एन सेकंड का ले लें तो अपना आंसर यहाँ पे आ जाएगा। तो अगर अपने पास में एन सेकंड का फॉर्मूला देखते हैं, ट्रेवल डिस्टेंस का कितना हो गया, u plus half A two N minus one. अब बॉडी फ्री फॉल हो रही है, यहाँ पे रेस्ट से गिर रही है नीचे, तो ये आ गया अपने पास में g by two two N minus one के हो गया। अगर यहाँ पे रेशियो की बात की जाए, एस वन फर्स्ट सेकेंड में, एस टू सेकेंड सेकेंड में और एस थ्री थर्ड सेकेंड में ट्रेवल डिस्टेंस, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में टू। अगर वन पुट करते हैं तो फर्स्ट सेकंड में आ गया टू माइनस वन, तो ये हो गया वन रेशियो। अब यहाँ पे टू पुट कर दीजिए, फोर, फोर माइनस वन कितना हो गया बेटा, थ्री हो गया। अगर यहाँ पे थ्री पुट कीजिए तो सिक्स, सिक्स माइनस वन कितना हो गया, फाइव। तो इसका रेशियो कितना आ जाएगा, one ratio three ratio five. I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में क्या है, देखते हैं ध्यान से। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की गई है तो ये पूछ रखा है प्रक्षेप्य गति में प्रक्षेप्य का पथ कैसा होता है। प्रोजेक्टाइल जो इक्वेशन होती है उसमें प्रो, जो प्रोजेक्टाइल पाथ है वो हमें बताना है कैसा होगा। तो हमें पता है बेटा जब भी अपन किसी बॉडी को U velocity से थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट करते हैं तो उसका पाथ इस तरीके का होता है, और जब अपन इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास में प्रोजेक्टाइल इक्वेशन आती है x tan theta minus g x square upon में two u square cos square theta. तो ये किसको फॉलो करती है, y is equal a x minus b x square को, जो किसकी इक्वेशन है, पैराबोला की इक्वेशन है। तो इसका पाथ कैसा होगा, अगर हमने किसी चीज को पैराबोलिक पाथ होगा परवलय का, अगर किसी चीज को थीटा एंगल पे हमने प्रोजेक्ट कर दिया तो वो पाथ कैसा होगा हमारे पास में, पैराबोलिक पाथ होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा अपने पास में थर्ड। आज चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो हमारे पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो यहाँ पे हमें देखना है क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर अपन बात करें तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है कार्य करने की समय दर को क्या कहते हैं, काम करने की दर को समय। अगर हमें यानी यहाँ पे ये बोल रहा है कि W अपॉन में T की बात की जाए तो W अपॉन में T क्या कहलाता है, पावर कहलाता है। जूल अपॉन में सेकंड क्या कहलाता है, पावर कहलाता है। तो काम करने की दर को क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा अपने पास में, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपन, तो क्वेश्चन दे रखा है एक वर्ताकार डिस्क निश्चित कोणीय वेग से अपनी केंद्रीय अक्ष के परितः घूर्णन करती है, एकाएक उसके एक किनारे से एक टुकड़ा टूटकर दूर गिर जाता है, तब उसका ये सर्कु, कोई सर्कुलर डिस्क है बेटा जो रोटेट कर रही है, किसी कोई एक्सिस पास हो रही है, ये मान लीजिए कोई डिस्क है और इसमें से ये एक्सिस पास हो रही है, इसके अराउंड ये क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, और उसमें से कोई स्मॉल पीस वहां से टूट के अलग हो गया। यही बोल रहा है कि इस सेंटर विथ है, ये अपने पास में डिस्क मान लीजिए, ये कोई डिस्क है बेटा जो अपने सेंटर से पास होने वाले एक्सिस के अराउंड क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। यहाँ पे बोल रखा है suddenly a piece is broken from its edge, कोई अचानक से एक पीस टूटकर इसका क्या हो गया, अलग हो गया। यहां से मान लीजिए कोई स्मॉल एम मास का पीस टूट के अलग हो गया, तो बताना है कि इसका एंगुलर मोमेंटम यहाँ पे सॉरी मोमेंट ऑफ इनर्शिया और एंगुलर वेलोसिटी में क्या इफेक्ट आएगा। कोई दिक्कत नहीं है, तो देखते बेटा फॉर्मूले से। अगर हम बात करें, अगर हम पर बात करें मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, हमारे पास में जड़त्व आघूर्ण की बात करें तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, I is equal disc की बात करें तो वो हो गया M R square by two. I किस पर डिपेंड करता है बेटा, एम पर डिपेंड करता है, और रोटेशनल एक्सिस से डिस्टेंस पर डिपेंड करता है। तो एक्सिस से तो जो डिस्टेंस है वो तो उतनी रहती है, बट फर्क किसमें आता है, फर्क आता है कि एम अब कम हो गया, नया एम है वो हो गया अपने पास में I is equal M dash R square by two. तो हमें पता है यहाँ पे जो I am की वैल्यू है वो ज्यादा है एम डैश से, तो अपने पास में आई की वैल्यू भी ज्यादा किससे होगी, I dash से। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, अपने इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा। तो ये देखें तो अपने पास में फर्स्ट ऑप्शन में भी यही दे रखा है, सेकंड ऑप्शन में भी दे रखा है, तो यहां से तो हम नहीं बता सकते। अब हमें देखना है इसके एंगुलर वेलोसिटी। अब यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा, यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा, इसका मतलब इसका जो अपने पास में एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व रहता है। एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा तो हम बोल सकते हैं इसका एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है। तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन क्या होता है, I one omega one is equal I two omega two के। तो यहां से अगर अपन इसकी बात करें एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन की, तो ये हो गया बेटा I one omega one is equal I two omega two. तो हम बोल सकते हैं आई इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके हो गया, ओमेगा के हो गया, यानी ओमेगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके है, आई के है। तो अगर आई की वैल्यू बेटा डिक्रीज हो रही है तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ओमेगा की, सॉरी आई की वैल्यू क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो ओमेगा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। ओमेगा की वैल्यू क्या रहेगी यहाँ पे, इंक्रीज होगी। तो आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसमें कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, जड़त्व आघूर्ण घटेगा और कोणीय वेग बढ़ता है, तो फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट होगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए ध्यान से, हमारे पास में जो क्वेश्चन नंबर एट है, पृथ्वी की सतह पर यदि उपग्रह की पलायन चाल तथा कक्षीय चाल v और v नोट है, तो इन दोनों चालों में रिलेशन बताना। एक सिंपल सा क्वेश्चन दे रखा है। At the surface of earth escape speed and orbital speed of a satellite v and VO। तो हमें पता है जो VE की वैल्यू होती है बेटा वो कितनी होती है, root two G M by R के होती है। और ऑर्बिटल वैल्यू की बात करें, ऑर्बिटल वेलोसिटी, तो वो होती है अपने पास में जी एम बाई आर के होती है। तो यहाँ पे जो रिलेशन देखें तो हम बोल सकते हैं v क्या होती है, रूट टू टाइम्स होती है किसके बेटा, ऑर्बिटल वेलोसिटी के। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, v is equal root two times of V naught. चलिए बेटा बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी श्यान माध्यम में गिरती हुई गोली द्वारा प्राप्त नियत वेग होता है। The constant velocity achieve by a bullet falling in a viscous medium. कोई अपने पास में विस्कोसियस मीडियम मतलब किसी लिक्विड में हमने किसी बॉल को गिराया, अगर मान लीजिए कि आपने किसी बुलेट को गिराया, बॉल को गिराया, कोई लिक्विड है, तो इसका खुद का भी बेटा फ्रिक्शन होगा, जिसे अपन क्या बोलते हैं, विस्कोसियस बोलते हैं। तो अगर मान लीजिए ये बॉल इसके अंदर यूनिफॉर्म कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे गिर रही है, तो इस पे बायोन्सी भी लगेगी, और ये जो बायोन्सी लगेगी और खुद का वेट किधर होगा, एमजी होगा। तो जब अपन यहाँ पे देखते हैं, इसको सोल्व करते हैं, तो हमें पता चलता है कि इसकी स्पीड पहले ज्यादा थी, फिर उसके बाद में फ्रिक्शन लेयर के जो लिक्विड की लेयर है उसकी वजह से उसमें फ्रिक्शन लगा, फ्रिक्शन लगने से इसकी वेलोसिटी क्या होगी बेटा, धीरे धीरे कम होगी, और फिर ये कांस्टेंट वेलोसिटी गेन कर लेता है। जैसे बारिश की बूंदें होती है तो वो एक कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे आती है। इस वेलोसिटी को क्या बोलते हैं अपन, टर्मिनल वेलोसिटी बोलते हैं। और अगर टर्मिनल वेलोसिटी की वैल्यू पूछी जाए तो हम यहाँ पे कैलकुलेट करके बता सकते हैं two upon nine R square rho minus sigma G upon में ईटा। तो ये अपने पास में टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला आ गया। यहाँ पे आर उसकी रेडियस हो जाएगी, जो भी स्फेयर काम में ले, जो लिक्विड में जो अपने मान के चले कि स्फेयर नीचे गिर रहा है, डेंसिटी आ जाएगी, यहाँ पे रो डेंसिटी है जो लिक्विड लिया है, सिग्मा जो मटेरियल आपने काम में लिया उसकी डेंसिटी आ जाएगी, एटा यहाँ पे विस्कोसिटी कोफिशिएंट हो गया। तो ये फॉर्मूला लगा के यहाँ पर हमें यहाँ पे सिंपल पूछा है क्या होता है, तो इसे अपन बोलेंगे टर्मिनल वेलोसिटी हो गया। आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी बेटा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
Question number ten, question number ten है बाय अप्लाइंग स्ट्रेस, ये बेटा ए स्ट्रेस नहीं है, यहाँ पे ये ए थोड़ा सा अलग है, तो a stress of two into ten to the power nine newton upon में metre square on a wire, its length is double, जब इसकी लेंथ को डबल कर दिया जाता है the value of Young modulus of material of wire, तो यंग मॉडुलस क्या हो जाएगा। चलिए बात करते हैं बेटा स्ट्रेस की, तो स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या हो गया अपने पास में, एफ अपॉन में ए हो गया। तो स्ट्रेस की वैल्यू देखें तो वो है two into ten to the power nine newton upon में मीटर स्क्वायर हो गया। अगर इसकी लेंथ को डबल कर दिया तो पहले लेंथ अपने पास में एल थी, इसको चेंज करके आपने क्या कर दिया, टू एल कर दिया, तो चेंज इन लेंथ कितना हो गया, एल हो गया। अगर बात करें इसमें स्ट्रेन कितना है, विकृति कितनी आई, तो वो हो गया अपने पास में two L minus L upon में एल, तो ये हो गया एल अपॉन में एल यानी वन रह गया। तो अपन गामा की बात करें यंग मॉडुलस कांस्टेंट की, तो वो हो गया अपने पास में एफ अपॉन में ए डेल्टा एल अपॉन में एल, तो ये किसके इक्वल हो गया, एफ अपॉन में ए के इक्वल हो गया, जिसकी वैल्यू कितनी है two into ten to the power nine newton upon में मीटर स्क्वायर। तो ध्यान से देखते हैं तो इसका कौन सा आंसर होगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा बेटा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए ध्यान से, जो हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है बेटा, लाप्लास संशोधन के अनुसार वायु में ध्वनि की चाल होती है, कौन से होती है ध्वनि की चाल, तो हमें पता है बेटा जो पहले न्यूटन ने जो फॉर्मूला दिया था वो था अपने पास में पी अपॉन में रो, जिससे एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आई थी। फिर लाप्लास ने करेक्शन करके इस वैल्यू को क्या लिखा, गामा पी अपॉन में रो, इससे एग्जैक्ट वैल्यू आ गई थी साउंड की, तो अपने पास में हो जाएगा गामा पी अपॉन में रो हो जाएगा। ठीक है, आई होप ये अच्छे से आपको पता होगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ए पेंडुलम आपके दे रखा है बेटा, पेंडुलम की लेंथ कितनी है, the length of simple pendulum is one metre, तो एल अपने पास में दे रखा है वन मीटर। टाइम पीरियड पूछा है तो पेंडुलम का टाइम पीरियड का फॉर्मूला आई होप सबको पता होगा, टू पाई रूट कितना होता है, एल बाई जी होता है। तो यहाँ पे जब अपन वैल्यू रख के सोल्व करते हैं, पाई की वैल्यू रख दी हमने थ्री पॉइंट वन फोर रूट एल की वैल्यू होगी वन और जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट आ गई। तो आप जब कैलकुलेट करते हैं तो ये अप्रोक्स कितना आता है, टू सेकेंड के इक्वल आता है। तो ये अपने पास में क्या हो गया, अगर लेंथ अगर वन मीटर है तो टाइम पीरियड कितना होगा, टू सेकेंड होगा। तो आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये अपने पास में क्या है, सेकंड पेंडुलम है, जिसकी लेंथ कितना हो जाएगा, टाइम पीरियड टू सेकेंड हो जाएगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर देखिए अपने पास में क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। थर्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है बेटा कि ये pot contain argon and chlorine gas in ratio three ratio one. ये आर्गन और उसमें क्लोरीन गैस दे रखी है बेटा, जिनका रेशियो कितना है, थ्री रेशियो वन है by mass. If the temperature of mixture one twenty seven, temperature हमें दे रखा है फिक्स है मिक्सचर का वन ट्वेंटी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड। हमें पूछा गया है then the ratio of average kinetic, बेटा देखो ये इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको पता होनी चाहिए, average kinetic energy per molecule पूछी गई है और बोथ गैस कितनी होगी। तो हमें पता है अगर per molecule average kinetic energy की बात की जाए, पर मॉलिक्यूल अगर एवरेज काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं तो ये कितनी होगी, ई की बात करें तो ये हो जाएगी अपने पास में थ्री बाई टू के टी।
ये एनर्जी अपने पास में कौन सी है, एवरेज एनर्जी है पर मॉलिक्यूल के लिए। यहाँ पे अगर पर मॉलिक्यूल नहीं आता तो आंसर इसका अलग होता, बट पर अपने यहाँ पे मॉलिक्यूल की बात की गई है, तो ये किस पर डिपेंड करेगी काइनेटिक, हम बात करें तो ये सिर्फ टेम्परेचर पर डिपेंड कर रही है। किस पर डिपेंड कर रही है, टेम्परेचर, और टेम्परेचर तो यहाँ पे कांस्टेंट है, इसका मतलब इसका जो रेशियो होगा वो सेम रहेगा, वो उनके मास पर डिपेंड नहीं करेगा, ये सिर्फ टेम्परेचर पे, और टेम्परेचर यहाँ पे कांस्टेंट है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन रेशियो वन। ये इंपॉर्टेंट बात थी बेटा कि एवरेज काइनेटिक एनर्जी पर मॉलिक्यूल हमसे यहाँ पे पूछा गया था, तो ये इंपॉर्टेंट बात थी, आपको पता होनी चाहिए थी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 14, in any body contain X electron and Y proton, then total charge of body will be, कितना होगा टोटल चार्ज? सिंपल सी बात पूछी गई है, तो अपने पास में Q का फॉर्मूला होता है एन ई के, तो अगर N की बात की जाए तो अपने पास में एन वन हम लिख देते हैं प्लस एन टू ई के। अब यहाँ पे प्रोटॉन है वो तो प्लस में है और इलेक्ट्रॉन है वो किसमें है, माइनस में है, तो ये इसकी वैल्यू रख दीजिए बेटा। तो क्योंकि अगर अपन बात करें तो कितना होगा, हम एन वन की जगह हमने मान लिया एक्स इलेक्ट्रॉन है तो वो तो अपने पास में हो जाएगा माइनस का एक्स, प्रोटॉन कितने हैं, वाई है इंटू ई, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, Q is equal Y minus X E के, ये आंसर हो गया इसका। तो ये अगर देखें तो कौन सा है, Y minus X E, option third correct होगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर थर्ड, अगला देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 हमें वायु के लिए पैराविद्युत सामर्थ्य का, ये तो बेटा अपने को याद ही होना चाहिए कि वायु के लिए पैराविद्युत सामर्थ्य कितना होता है, three into ten to the power six volt upon में मीटर होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, डाटा बेस्ड क्वेश्चन है जो हमें पता होना चाहिए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम, क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 हमारे पास में बेटा रेजिस्टेंस का एक ये अपने पास में कॉम्बिनेशन दे रखा है, हमें बताना है कि इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा। तो अगर अपन ध्यान से देखें, इन रेजिस्टेंस को देखें तो ये कितना है बेटा, 5 ओम है, ये भी कितना है, 5 ओम है। इधर देखो इसका रेशियो 5 ओम और 5 ओम, अगर ये रेशियो और ये रेशियो इक्वल है तो हम बोल सकते हैं ये क्या है, व्हीट स्टोन ब्रिज है। आई होप ये बात आपको पता होगी कि अगर साइड रेजिस्टेंस का रेशियो सेम है तो वो व्हीट स्टोन ब्रिज होता है। अगर यहाँ पे व्हीट स्टोन ब्रिज को हम समझते हैं तो हमें पता होता है कि व्हीट स्टोन ब्रिज में जब पोटेंशियल सेम होता है तो उस वायर को अपन काउंट, उस रेजिस्टेंस को काउंट नहीं करते। तो व्हीट स्टोन ब्रिज में अगर बात की जाए तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं ये अपने पास में रेजिस्टेंस के लिए है, यहाँ पे पोटेंशियल सेम है तो इसको अपन काउंट नहीं करेंगे। तो हम यहाँ पे देखते हैं तो ये हमें एक कॉम्बिनेशन मिलेगा, ये वाला, इस तरीके का कॉम्बिनेशन हमें प्राप्त हो जाएगा। ये रेजिस्टेंस हो गया, ये रेजिस्टेंस हो गया, ये रेजिस्टेंस हो गया, ये तो ये अपने पास में 5 ओम, ये भी अपने पास 5 ओम, ये 5 ओम और ये 5 ओम हो गया। ये दोनों किसमें हो गए बेटा, ध्यान से देखो तो ये अपने पास में सीरीज में है, इनको ध्यान से देखो ये सीरीज में है, यानी हम इनको ऐसे लिख सकते हैं ये पहला जो कॉम्बिनेशन है और ये नीचे वाला कॉम्बिनेशन हो गया, तो ये कितना हो गया, टेन ओम हो गया, ये भी कितना हो गया, टेन ओम। अब इनको ध्यान से देखें तो ये किसमें है, पैरेलल में है। पैरेलल का हमें पता है कितना हो जाएगा, one upon R is equal one upon R one plus one upon में are to हो जाएगा। तो one by ten plus one by ten कितना हो जाएगा, टू अपॉन में टेन हो जाएगा। इसको सोल्व करते हैं तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव ओम आ गई। I hope ये आपका सबका सही होगा। यहाँ पे अगर सीरीज में होता तो रेजिस्टेंस कितना होता, R is equal R one plus R two होता, और पैरेलल में है तो कितना लिखेंगे, one upon R is equal one upon R one plus one upon R two. Wheatstone bridge है तो ये वाला रेजिस्टेंस यहाँ पे काम नहीं आएगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब बात करें क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 हमसे पूछा गया है the SI unit of mobility. Mobility की एसआई यूनिट क्या होती है, गतिशीलता की पूछी गई है। तो हमें पता है बेटा गतिशीलता का जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu is equal VD upon में ई। यहाँ पे वीडी की बात की जाए तो वो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, और वेलोसिटी की बात की जाए तो इसकी यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड होती है, मीटर पर सेकेंड हो गया। ई की बात की जाए तो ई इलेक्ट्रिकल फील्ड हो गया, इलेक्ट्रिकल फील्ड की यूनिट क्या होती है, वोल्ट अपॉन में मीटर होते हैं, E is equal dV by dx. तो ये हो गया अपने पास में वोल्ट अपॉन में मीटर हो गया। अगर यहाँ पे मीटर को देखें तो ये चला जाएगा अपने पास ऊपर, तो ये आ गया मीटर स्क्वायर अपॉन में ये हो जाएगा वोल्ट और सेकेंड, तो इसका आंसर आ जाएगा metre square volt second, option second correct होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये सिंपल सा बेटा या फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था जो आपको पता भी होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The number of turn in circular coil of diameter कितना है, इसका डायमीटर दे रखा है 0.20 मीटर, तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, डी बाई टू हो जाएगी बेटा वायर की, ये हो गया 0.10 मीटर। और इस पे अपन ने नंबर और टर्न्स भी दे रखे हैं बेटा, टर्न्स कितने हैं 100। If current flowing in it, current की वैल्यू हमारे पास में गिवन है कितनी है, 1 एम्पियर गिवन है। अब हमसे पूछा गया है कि इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना होगा, कोयल का मैग्नेटिक मोमेंट पूछा गया तो हम सिंपली हमें पता होता है मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला होता है एन आई ए के। यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए, नंबर ऑफ टर्न्स 100 है, करंट 1 है, और कोयल का एरिया कितना होता है पाई आर स्क्वायर. कोयल का एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। सिंपल वैल्यू रखनी है, कैलकुलेट कर लीजिए कितना आंसर आता है। 100 इंटू पाई की वैल्यू होगी 3.14 इंटू आर, आर हो गया बेटा यहाँ पे देखें तो ये हो गया 0.10। ये किसमें बेटा ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे ये मीटर में है तो ये हो गया 0.10 का स्क्वायर, 0.10 का स्क्वायर। अब यहाँ पे जब सोल्व करते हैं तो ये अपने पास में 0.10 का स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब इसको लिखेंगे तो ये वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी और अपने पास कितना हो जाएगा 3.14 एम्पियर मीटर स्क्वायर। आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड इसका करेक्ट हो जाएगा। इसको सोल्व करके देख लीजिए, सिंपल वैल्यू है, वो पॉइंट में 10 और इधर 100 है, तो ये बचेगा कितना, 3.14 बचेगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की।
जो हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है क्वेश्चन नंबर 19, ये हमें दे रखा है 5 मीटर हॉरिजॉन्टल लॉन्ग स्ट्रेट, ये बेटा स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर है, स्ट्रेट लिखा हुआ है यहाँ पे S T R A I G S T, straight conducting wire extending from east to west, direction is falling with speed 2 metre per second. ये अपन मान के चलिए बेटा कि हमारे पास में कोई वायर है, ठीक है, ये हमने कोई वायर मान लिया या कोई रोड मान ली जिसकी लेंथ अपने पास में 5 मीटर, और ये डाउनवर्ड गिर रहा है कितनी स्पीड से, 2 मीटर पर सेकंड की स्पीड से डाउनवर्ड जा रहा है। अब बोल रहा है कि इसका मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ पे ये बेटा अर्थ मैग्नेटिक फील्ड की बात की गई है, ये बात आप ध्यान रखना, यहाँ पे अर्थ मैग्नेटिक फील्ड की बात की गई है जो किधर होता है, साउथ से नॉर्थ होता है, जिसकी वैल्यू हमारे पास में कितनी दे रखी है बेटा, B is equal three into ten to the power minus five, और डायरेक्शन होगी अपने पास में साउथ टू नॉर्थ होगी। The end of wire at high electrical potential, इसका कौन सा पॉइंट हाई पोटेंशियल पे होगा ये हमें बताना है। तो सिंपल सी बात है, ध्यान से देखिए बेटा, हम जब भी ई की बात करते हैं तो ई के लिए जब फॉर्मूला लिखेंगे E is equal ये हो जाएगा बी एल वी, और डायरेक्शन के साथ में लिखेंगे तो लिखेंगे L dot V cross B, क्या लिखेंगे, L dot V cross B के। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें बेटा, वी क्रॉस बी ही हमें क्या बताती है, जो ईएमएफ होता है इसकी डायरेक्शन बताती है, यानी हमें ये पता चल जाएगा कि यह पॉजिटिव टर्मिनल को वी क्रॉस बी जब अपन कैलकुलेट करेंगे तो ये हमें पॉजिटिव टर्मिनल को बताएगी। इसमें वी क्रॉस बी को हमें देखना वो किधर होगा, वही अपने पास में हायर पोटेंशियल पॉइंट होगा, मैंने पॉजिटिव पॉइंट होगा। चलिए बेटा सिंपल सी बात है, यहाँ पे अगर मैग्नेटिक फील्ड देखें तो वो नॉर्थ से साउथ है और वो डाउनवर्ड जा रही है, तो हमने मान के चला कि भाई ये देखो ये ईस्ट से वेस्ट में हमने रख दिया, अब डायरेक्शन इसकी किधर होगी, नॉर्थ से साउथ होगी, है ना, या साउथ से नॉर्थ होगी। अब ये डाउनवर्ड जा रहा है तो वी अपने राइट हैंड रूल को यूज करेंगे, तो वी की डायरेक्शन में देखो ये वी हो गया, ये डाउनवर्ड हो गया। बी की बात करें तो वो किधर जा रहा है, इधर जा रहा है, ये डायरेक्शन बी की थी, ये डायरेक्शन किसकी है बेटा अपने पास में वी की है, तो वी क्रॉस बी देखते हैं, वी क्रॉस बी देखते हैं तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा अपने पास में, हायर पोटेंशियल पॉइंट हो जाएगा। तो ये पॉइंट कौन सा अपने पास में, ईस्ट है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ईस्टर्न पॉइंट इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हमें वी क्रॉस बी किससे निकालना है, राइट हैंड रूल से चेक करना है, इसकी डायरेक्शन किधर आएगी, ईस्ट में आएगी। आप चेक कर लीजिए बेटा, आई होप ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ध्यान से देखिए, ये मान लीजिए ये वायर है बेटा और ये मैग्नेटिक फील्ड अपने पास में नॉर्थ से साउथ हो गया है ना, ये अपने पास में वेस्ट है और ये साउथ है, ये नॉर्थ हो गया और ये अपने पास में क्या हो गया, नॉर्थ हो गया, और ये अपने पास में ईस्ट हो गया, ये नॉर्थ और ईस्ट हो गया। अब बेटा अगर अपन इसमें बात करें तो हमें यहाँ पे मैग्नेटिक, अब यहाँ पे देखना वी नीचे जा रहा है तो मैंने अपने राइट हैंड को किधर लिया, वी की डायरेक्शन में लिया, और ये किधर जा रहा है, बी की ओर जा रहा है, तो मैंने बी में जब इसको अपने हाथ को टर्न करवाया तो ये ईस्ट की ओर आएगा, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एक गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, तो हमें पता है बेटा रेस्ट चार्ज क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल फील्ड, और अगर कोई चार्ज एक समान वेग से गतिमान है तो वहां पे इलेक्ट्रिकल फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों होंगे, इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक फील्ड बोथ। ये सिंपल सा क्वेश्चन था जो आपको पता होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 21 की। यहाँ पे हमें पूछा गया the magnification of two thin lens placed in contact are M one and M two, the total magnification of the combination. Combination में अगर अपने पास में मान लीजिए कोई भी टाइप के लेंस है, इनको ऐसे कॉम्बिनेशन में रखा गया है, इनके लिए हमें बताना है कि कुल इसका मैग्निफिकेशन कितना होगा, टोटल मैग्निफिकेशन हमसे पूछा गया कॉम्बिनेशन का कितना होगा। तो अगर हमसे पावर पूछी जाती तो हम लिखते P one plus P two plus P three dash dash dash. अगर फोकस पूछा जाता तो हम लिखते one upon F is equal one upon F one plus one upon F two plus one upon में एफ थ्री। और अगर मैग्निफिकेशन पूछा गया तो लिखेंगे M one into M two into M three so on. तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बच्चा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 की। यहाँ पे दे रखा है the angle of prism is 60 degree. अपने पास में प्रिज्म एंगल दे रखा है, ए की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, कितनी है, 60 डिग्री है। मिनिमम डेविएशन भी दे रखा है आपको, मिनिमम डेविएशन की कंडीशन दे रखी है, वो कितनी है अपने पास में, 30 डिग्री गिवन है। हमें बताना है कि जो इंसिडेंस एंगल है उसकी वैल्यू क्या होगी, आई की वैल्यू क्या होगी। तो इस केस में हमें पता है बेटा आई और ई, इंसिडेंस एंगल और इमरजेंट एंगल दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। यहाँ पे ये रे इंसिडेंट हो रही है, ये परपेंडिकुलर हो गया और ये इमरजेंट एंगल हो गया ई, ये अपने पास में क्या हो गया, आई हो गया, और ये प्रिज्म एंगल कितना हो गया, ए हो गया। अब बात करें यहाँ पे मिनिमम डेविएशन की बात करें तो मिनिमम डेविएशन हम कैसे देख सकते हैं, ये अपने पास में इन दोनों के बीच में ये देखा तो ये हो गया अपने पास में डेविएशन एंगल हो गया। तो ये तो अपने को पता होगा। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है मिनिमम डेविएशन का, आई होप ये तो सब अपने को याद होगा। मिनिमम डेविएशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है बेटा I is equal delta plus A by two. तो अप्लाई कर दीजिए बेटा, डाटा हमारे पास में है, तो ये कितना हो जाएगा 60 प्लस 30 अपॉन में 2, तो आंसर कितना आ जाएगा अपने पास में 45 डिग्री। तो इसका आंसर होगा सेकंड करेक्ट। आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 की। देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर 23, एक आपके पास में कोई इंस्ट्रूमेंट, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट दे रखा है और उस पे पी और क्यू इंसिडेंट होते हैं, तो अपने को बताना है आर और एस इससे बाहर निकल रहे हैं तो ये इंस्ट्रूमेंट कौन सा है, इस इंस्ट्रूमेंट को बताना है। तो हमें पता है ये क्या हो रहा है बेटा, ये फैला रहा है, ये फैला रहा है तो इसे क्या बोलेंगे, अपसारी बोलेंगे। यहाँ पे ये फैला रहा है, अपसारी बोलेंगे। तो अब देखिए अपसारी कौन, ये क्या कर रहा है, डाइवर्ज कर रहा है इनको। तो ऐसा हमें लेंस रखना होगा जो इनको डाइवर्ज करे। तो लेंस की बात करें तो डाइवर्ज कौन करेगा, ये वाला लेंस इसको डाइवर्ज करेगा। तो ये कौन सा हो जाएगा, कॉनकेव लेंस हो जाएगा। तो इसका आंसर कौन सा हो गया अपने पास में, कॉनकेव लेंस आंसर होगा। आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई। अगर यहाँ पे कॉन्वेक्स होता तो वो क्या करता, इनको यहाँ पे इनमें क्या कर देता है, इनको कन्वर्ट, ए, क्या हाँ, यहाँ पे ये क्या करता है, इनको पास लेके आता है और ये इनको क्या कर रहा है, फैला रहा है। तो इसका आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा अपने पास में, कॉनकेव लेंस हो जाएगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारे पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है वो गिवन है बेटा ए ट्वेंटी फोर की बात करें, a electron, alpha particle and proton have the same kinetic energy, इनकी काइनेटिक एनर्जी सेम है। अब पूछ रहा है हमें बेटा इसकी लार्जेस्ट डी ब्रोगली। ये बेटा गलती मत कर देना, जब भी क्वेश्चन पढ़े तो ये एक बात आप ध्यान रखें कि क्या पूछा गया है, यहाँ पे लार्जेस्ट डी ब्रोगली पूछा गया है। तो अगर डी ब्रोगली का रिलेशन देखें तो लेमडा इज इक्वल कितना होता है, एच अपॉन में रूट टू एम ई होता है। ई यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी है, ये तो सब पे सेम है। तो हम बोल सकते हैं लेमडा किस पर डिपेंड करेगा, मास पर डिपेंड करेगा। तो जिस पार्टिकल का मास सबसे कम होगा उसका वेवलेंथ क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा। तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और अल्फा पार्टिकल की बात की जाए तो सबसे कम किसका होता है, इलेक्ट्रॉन का होता है। कितना होता है, nine point one into ten to the power minus thirty one K G proton का, वन पॉइंट अपने प्रोटॉन के one point six seven into ten to the power minus twenty seven होता है। तो यहाँ पे किसका कम होगा मास, इलेक्ट्रॉन का होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन का वेवलेंथ सबसे ज्यादा होगा। चलिए बेटा बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। 25 में हमें दे रखा है पावर दे रखी है, अपने पास में बल्ब है, उसकी पावर कितनी है, 20 वोट है। अब यहां से क्या हो रहे हैं, फोटोन इमिट हो रहे हैं पर सेकंड। तो नंबर ऑफ फोटोन की बात की जाए तो वो कितने हो गए अपने पास में, 5 into ten to the power nineteen photon हो गए। The value of energy each proton will be कितनी होगी, ये प्रोटॉन नहीं है बेटा, यहाँ पे फोटोन है, ये फोटोन की एनर्जी हमसे पूछी गई है कितनी होगी। तो फोटोन की एनर्जी अगर अपन चेक करें तो कितनी हो जाएगी, हमें पता है नंबर ऑफ फोटोन का फॉर्मूला होता है N is equal P upon में ई। यहाँ पे P जो अपने पास सोर्स दे रखा है उसकी पावर है और E उसकी फोटोन की एनर्जी है। तो फोटोन की एनर्जी हमें पता है एस सी बाई लेमडा होता है, बट यहाँ पे फॉर्मूला हमें गिवन है। तो P की वैल्यू रख दीजिए बेटा 2 और ये वैल्यू होगी अपने पास में five into ten to the power nineteen, five into ten to the power nineteen. अब यहाँ पे आसानी से आप चेक करके बता सकते हैं इसका आंसर क्या आएगा। यहाँ पे ये वैल्यू है 20, सॉरी ये वैल्यू दे रखी है अपने पास 2 नहीं है बेटा, 20 वोट है। तो ये कितना हो गया अपने पास में 4, तो ये आंसर आ गया 4 into ten to the power minus nineteen. तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए बेटा यहाँ पे क्या पूछा गया था हमसे, फोटोन की एनर्जी पूछी गई थी। तो सॉरी यहाँ पे मैंने ये डाटा एक मिनट, ये थोड़ा सा एन इज इक्वल एन की वैल्यू दे रखी थी, ये डाटा गलत लिख दिया, एक मिनट वापस कर देते हैं अपन इसको। एन की वैल्यू क्या अपने पास में, पी अपॉन में ई है, हमें ई पूछा गया है तो ई इज इक्वल हो गया पी अपॉन में एन। तो ई निकालना है तो पी कितना हो गया 20। नंबर ऑफ फोटोन कितने गिवन है देखिए ध्यान से, 5 into ten to the power nineteen. अब सोल्व कर लीजिए इसको, मैंने फॉर्मूले में थोड़ा सा लिखने में मिस्टेक कर दी थी। 4 into ten to the power minus nineteen, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, और एनर्जी की यूनिट क्या होती है बेटा, जूल। तो ये हो जाएगा अपने पास में 4 into ten to the power minus nineteen joule. I hope simple question था, फॉर्मूला बेस्ड था, आपका सबका आपने किया होगा, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
यहाँ पे पी क्या है, पावर है बेटा जो सोर्स दे रखा है, ई क्या है, एनर्जी है, और एन नंबर ऑफ फोटोन है जो पर सेकेंड इमिट होते हैं सोर्स में। तो ये अपने पास फॉर्मूला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 26, किसी नाभिक के स्थायित्व का निर्धारण कैसे होता है? तो नाभिक का स्थायित्व ये हमें पता है बेटा, पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी डिसाइड करती है कि कौन सबसे ज्यादा स्थायी होगा। और अपन ने-, नेचुरली बात करें तो आयरन जो एफ ई फिफ्टी सिक्स होता है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि उसकी एनर्जी सबसे बाइंडिंग पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी की बात करें तो वो सबसे ज्यादा होती है। अप्रोक्स किसकी इक्वल होती है, एट एम ई वी के अप्रोक्स इक्वल होती है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है, आयरन। तो किसके द्वारा बताएंगे, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन के द्वारा बताएंगे कि कौन कितना स्टेबल है। जिसमें बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा होगी वो ज्यादा स्टेबल होगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 27। तो यहाँ पे एक बेटा अपने पास में एल्यूमिनियम दे रखा है जिसकी कितना है, ए की वैल्यू कितनी है, 27 है। ए की वैल्यू कितनी है, 27 है। तो हमें पता है बेटा रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है न्यूक्लियस के लिए, R is equal R naught A की power one by three, R is equal R naught A की power one by three. Value put कर दीजिए, आंसर आ जाएगा अपना। ये हो गया अपने पास में are not, इसे लिखा मैंने 27 की पावर वन बाई थ्री, तो ये आंसर कितना आ गया, R is equal R naught, ये हो गया अपने पास में 3 की पावर 27 को 3 की पावर 3 लिख सकते हैं, और ये वन बाई थ्री आ गया, तो ये आ गया R is equal three R naught. R naught की वैल्यू कितनी होती है, 1.2 फर्मी, तो ये आंसर आ गया 3.6 फर्मी। चेक कीजिए बेटा कौन सा आंसर है, आंसर अपने पास में फर्स्ट करेक्ट होगा 3.6 फर्मी। चलिए बेटा देखते हैं, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 28 की बात करते हैं, तो हमारे पास में क्वेश्चन 28 है। एक डायग्राम दे रखा है बेटा लॉजिक गेट का, तो ये अगर डायग्राम होता अपने पास में तो ये देखते ही हमें पता चल गया किसका होता, एंड गेट का होता। ये अपने पास में कौन सा गेट है, एंड गेट है, बट यहाँ पे ये डॉट दिख रहा है तो इससे हमें पता चल गया ये कौन सा गेट होगा, नैंड गेट होगा। एक सिंपल सा क्वेश्चन हमें दे रखा था। इसके लिए अगर अपन इक्वेशन लिखनी है तो कैसे लिखेंगे, X is equal A dot B का बार, पर हमें क्वेश्चन पूछा गया कौन सा है, तो ये एंड गेट है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें अपन, तो अगले क्वेश्चन हमें 29 दे रखा है। एक अपने पास में इन फुल वेव रेक्टिफिकेशन, हमारे पास में एक फुल वेव रेक्टिफायर है, उसमें पूछा गया कि इनपुट फ्रीक्वेंसी कितनी है, 60 हर्ट्ज है, तो आपसे पूछा गया आउटपुट फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी का रेक्टिफायर के लिए फॉर्मूला क्या होता है, आउटपुट फ्रीक्वेंसी की बात करें तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में कि यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है वो कितने टाइम्स हो जाती है इनपुट की, यहाँ पे इनपुट की बात करें तो इनपुट फ्रीक्वेंसी की 2 टाइम्स हो जाती है, तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, 2 टाइम्स ऑफ इनपुट, 2 इंटू सिक्सटी, तो ये कितना हो गया 120 हर्ट्ज, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड। ध्यान रखना बेटा यहाँ पे फुल वेव रेक्टिफायर की बात की गई है तो फ्रीक्वेंसी डबल हो जाएगी। चलिए बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन अपना जो 30 क्वेश्चन है, देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। ध्यान से देखिए बेटा, यहाँ पे ये पूछा गया है पेंटावेलेंट इंप्योरिटी कौन सी होती है, तो हमारे पास में दो टाइप की इंप्योरिटी ऐड करते हैं अपन, तो एक होता है अपने पास में ट्राइवेलेंट और एक होता है अपने पास में पेंटावेलेंट। तो अपने पास में अगर पेंटावेलेंट पूछा गया तो वो कौन सा हो जाएगा, फास्फोरस हो जाएगा, जिसके आउट अपन क्या बात करते हैं, इसमें 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पे अगर पेंटावेलेंट, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन्स देखे जाते हैं कि कौन, जब अपन वहां पे सिलिकॉन और जर्मेनियम के साथ बॉन्ड बनाते हैं तो 4 इलेक्ट्रॉन तो बेटा क्या कंबाइन हो जाते हैं, बट एक इलेक्ट्रॉन क्या रहता है, फ्री रहता है, जो क्रिस्टल में जो इनके यहाँ पे मूव होता रहता है, जिसकी वजह से इसमें कंडक्टिविटी होती है। तो यहाँ पे बात की गई है किसकी, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी की, तो वो कौन सा आंसर हो जाएगा, थर्ड। ये जो सारे दे रखे हैं एल्यूमिनियम, बोरोन, ये सब कौन से हैं, ट्राइवेलेंट है। तो I hope ये आपको अच्छे से समझ में आ गया, आपका पेपर बेटा बहुत अच्छा हुआ होगा। अब चेक कर लीजिए कि आपके अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम थी तो उसको अपन कैसे, कहां आपने मिस्टेक करी है, आपको अच्छे समझ में आया होगा। जय CLC, thank you.
Hello बच्चों, हम स्टार्ट कर रहे हैं 2021 एस सेट का STSE पेपर। हेलो बच्चों, हम PAPER SOLUTION कर रहे हैं केमिस्ट्री का, जो अभी आपकी रिसेंटली एग्जाम हुई इसकी। अब देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखो, जो हमारे यहाँ पे दे रखा है 31, यहाँ पे दे रखा है C H four two O two C O two plus two S two. In above reaction number of moles of carbon dioxide obtained from the combustion. यहाँ पे दे रखा है कार्बन डाइऑक्साइड है, इसके कंबशन से, इसके दहन से कितनी कार्बन डाइऑक्साइड हमें दे रखी है, 0.4 ग्राम मेथेन के दहन से कार्बन डाइऑक्साइड के कितने मोल है ये बनेंगे। हमें दहन रिएक्शन दे रखी है, देखो क्या दहन रिएक्शन दे रखी है, ये कंबशन रिएक्शन है C H four plus two O two और ये कन्वर्ट हो रहा है हमारे पास में सी ओ टू के अंदर और टू एस टू ओ में, ठीक है। यहाँ पे देखो आपको क्या दे रखा है, मेथेन है, इसका मास दे रखा है और हमें पूछा क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड इसके मोल पूछे। तो किसी भी रिएक्शन को सॉल्व करने का तरीका क्या होता है कि किसके रेस्पेक्ट में कितने मोल बनेंगे, ये डिपेंड करता है उसकी स्टाइकोमेट्री पे। जैसे हम बात करें इसकी स्टाइकोमेट्री 1 है और इसकी स्टाइकोमेट्री भी क्या है 1, इट मींस इसके जितने मोल का कंबशन होगा उतने ही कार्बन डाइऑक्साइड इसके मोल का फॉर्मेशन होगा। तो हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना मोल ऑफ मेथेन, मेथेन इसके मोल की बात करें, मोल क्या होता है, given mass upon molar mass. तो यहाँ पे हमारे पास में क्या गिवन है, 0.4 gram methane upon molar mass. Methane है उसका मोलर मास कितना होता है 60, तो कितना हुआ, इसको हम लिख सकते हैं 4 into ten to the power minus one upon sixteen, four four जा सिक्सटीन, तो क्या होगा one by four, one by four कितना होता है point two five into ten to the power minus one, तो हमारे पास में क्या आएगा 0.025, ये मोल बन गए। तो जितने मेथेन के मोल बनेंगे उतने ही कार्बन डाइऑक्साइड के मोल बनेंगे, क्योंकि दोनों की स्टाइकोमेट्री हमारे पास में क्या दे रखी है सेम। तो कौन सा ऑप्शन होगा, फर्स्ट ऑप्शन। समझ आया इसको, देखिएगा आगे नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट देखिएगा, हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन ये दे रखा है, the amount of NaOH in gram required for preparation of 500 ml aqueous solution of 0.2 m NaOH। देखिएगा यहाँ पे हमें क्या दे रखी है, NaOH इसकी मोलरिटी गिवन है 0.5 m और सॉल्यूशन हमारे पास में कितना 500 ml। तो यहाँ पे इसको बनाने के लिए NaOH इसकी अमाउंट किसमें पूछी गई है, ग्राम के अंदर, यानी हमें मोलरिटी गिवन है, उसका वॉल्यूम गिवन है, उसकी अमाउंट कैलकुलेट करनी है। तो हम ये जानते हैं मोलरिटी, मोलरिटी इक्वल टू क्या होगा, मोल अपॉन वॉल्यूम, और वॉल्यूम किसमें लेते हैं, लीटर के अंदर। ये होगा। मोल क्या होता है, given mass upon molecular mass. Given mass मैं ये मान लेता हूं एक्स ग्राम अपॉन मोलर मास, ये लिख देता हूं मॉलिक्यूलर वेट। अगर वॉल्यूम मेरा एमएल के अंदर है, वी अगर एमएल के अंदर है, then we must multiply by thousand, thousand से मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि एमएल वो किसमें कन्वर्ट हो जाए, लीटर में कन्वर्ट हो जाए। तो हमारे पास में मोलरिटी कितनी गिवन है, 0.2, मास है आपको कैलकुलेट करना है, एक्स ग्राम ये कैलकुलेट करना है। मोलर मास, NaOH का मोलर मास देखो सोडियम का कितना होता है, सोडियम का होता है 23, एक हाइड्रोजन का हो गया 24, 16 किसके हो गए ऑक्सीजन के, तो कितनी हो गई 40। वॉल्यूम कितना है 500 ml, ये हो गया 1000, कैंसिल आउट, कितना बच गया 2, तो कितना आएगा x gram equal to, x gram equal to 0.2 into forty upon two, cancel करो कितना होगा 0.1, 40 मल्टीप्लाई बाई 0.1 then 4 ग्राम। तो हमारा ऑप्शन कौन सा होगा 4 ग्राम। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, O2 नेगेटिव के समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास रखने वाली परमाणु स्पीसीज है, the atomic species having similar electronic configuration of O2 negative. तो O2 नेगेटिव में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, 10 इलेक्ट्रॉन है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 8। अगर वो न्यूट्रल होता है तो उसके पास में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने रहेंगे 8। 2 नेगेटिव है, इसका मतलब कितने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिया आपने, 2 एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐड किए। माइनस टू है तो क्या करोगे आप, 8 प्लस टू, कितने इलेक्ट्रॉन हो गए आपके पास में 10 इलेक्ट्रॉन। 10 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन one S two, two S two, two P six. अब जिसके पास में भी 10 इलेक्ट्रॉन होंगे उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम रहेगा। तो यहाँ पे आप देखोगे इसके पास में इलेक्ट्रॉन सल्फर कितना होता है 16 और 2 18, इसके पास तो नहीं हुआ। फ्लोरीन का कितना 9, सोडियम का कितना 11। Mg प्लस टू को देखते हैं, मैग्नीशियम में कितना है, Mg प्लस टू आपने लिया, मैग्नीशियम का कितना 12, प्लस टू किया, इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन को रिमूव किया, 2 इलेक्ट्रॉन को रिमूव किया, तो माइनस टू, तो आपके पास में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए 10 इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे भी 10 इलेक्ट्रॉन थे, यहाँ पे भी 10 इलेक्ट्रॉन है, जिसके पास में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वो भी आपको क्या मिलेगा सेम। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, representative elements of S and P block के एलिमेंट्स है, उसको हम क्या बोल देते हैं, रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट बोल देते हैं, निरूपक तत्व है, ये नाम देते हैं। ठीक है, तो कौन सा हो गया, S and P block elements. अब देखो, the correct ascending sequence of dipole moment of molecules is, अणुओं के द्विध्रुव आघूर्ण का सही बढ़ता हुआ क्रम क्या है, क्या इसका डाइपोल मोमेंट आता है। सबसे पहले हम बात करते हैं BF3। BF3 का हाइब्रिडाइजेशन देखोगे तो 3 सिग्मा बॉन्ड है, लोन पेयर है नहीं, हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा इसका sp2। sp2 hybridisation है, इसकी रेगुलर ज्योमेट्री बन रही है, और जहां पर भी sp2 hybridisation हो, रेगुलर ज्योमेट्री बन रही हो, वहां पे डाइपोल मोमेंट कितना होता है, 0। ऐसे कर सकते हैं, इन दोनों का रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट यहां पे आएगा, ये इससे कैंसिल होगा तो रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट कितना होगा, 0। तो BF3 का कितना होगा, 0। NH3 और NF3 दोनों को हम देखेंगे, एक लोन पेयर है, 3 सिग्मा बॉन्ड है, तो हाइब्रिडाइजेशन में देखोगे 4 हाइब्रिड ऑर्बिटल बन रहे हैं, तो हाइब्रिडाइजेशन होगा आपका sp3। और sp3 hybridisation के अंदर एक लोन पेयर आने के कारण इसकी जो ज्योमेट्री होगी, यहाँ पर ज्योमेट्री होगी उसकी कैसी होती है, पिरामिडल, ये ज्योमेट्री होगी, ये इधर अट्रैक्ट करेंगे। यहाँ पे साथ में प्रेजेंट है आपके पास में NF3, तो NF3 है, इसमें देखते हो तो यहाँ पर बेटा ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है फ्लोरीन, तो ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को, ये जो न्यूक्लियस है इसके इलेक्ट्रॉन चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेंगे, तो परिणामी यहाँ पर चार्ज होगा वो कंपेरेटिव यहाँ पे क्या बन जाएगा, कम, जबकि हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होने के कारण ये इसके इलेक्ट्रॉन है उसके चार्ज को कम नहीं करता। म्यू इक्वल टू क्या होता है, क्यू इंटू डी, तो यहाँ पे तो चार्ज बढ़ेगा, यहाँ पे चार्ज कम होगा, तो Q into D में चार्ज कम होगा तो रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट भी कम होता है। और प्रैक्टिकली ये देखा जाता है इसका लगभग 0.24 के आसपास होता है और इसका 1.24 के आसपास होता है। तो सबसे ज्यादा हमारे पास में किसका होता है, अमोनिया का, उसके बाद में क्या होता है, NF3 का, और सबसे कम किसका होगा, BF3 का। क्लियर हुआ, BF3, फिर क्या आ गया हमारे पास में NF3, और फिर क्या होगा NH3, कौन सा होगा, सेकंड। नेक्स्ट देखिएगा, at 300 Kelvin and 1 bar, ये टेम्परेचर दे रखा है, ये प्रेशर दे रखा है। Nitrogen gas filled in a balloon in 200 is 200 ml, then by increasing temperature up to 360 at constant pressure the volume of gas will be, देखो प्रेशर आपका कांस्टेंट दिया, कांस्टेंट प्रेशर है, प्रेशर कांस्टेंट होगा तो V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा T, P equal to nRT से हम जानते हैं प्रेशर कांस्टेंट होने पे चार्ल्स लॉ ये बताता है V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होगा, T। तो यहां से हम ये लिख सकते हैं V1 upon T1 equal to V2 upon T2।
देखिएगा वॉल्यूम कितना है, फर्स्ट 200 एम एल, टेम्परेचर कितना है 300, बाद वाला वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, टेम्परेचर कितना कर दिया 360, तो 0 से 0 कैंसिल आउट, इस 0 से ये वाला 0 कैंसिल आउट, तो V2 equal to क्या होगा 20 इंटू थर्टी सिक्स अपॉन थ्री, तो कितना होगा 240 एम एल। तो यहां बच्चों देखो 240 एम एल किसमें आ रहा है, सेकंड वाले में। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिए, at 37 degree centigrade and 1 bar the volume of 2.2 gram carbon dioxide will be. देखो टेम्परेचर हमें दे रखा है, केल्विन में लिख लेता हूं मैं, 37 प्लस 273 कितना होगा 310। प्रेशर ऑफ 1 बार, प्रेशर यहां पे कितना दे रखा 1 बार। कार्बन डाइऑक्साइड है, इसके मोल कैलकुलेट करेंगे तो मोल क्या होता है, given mass upon molar mass, given mass 2.2, molar mass कितना होता है 44, तो कितना होगा 1/20। तो वॉल्यूम क्या होगा, तो हम क्या जानते हैं पीवी इक्वल टू एनआरटी, तो V इक्वल टू हमारे पास में क्या होगा एनआरटी अपॉन पी। मोल कितने 1/20, ये कितना आपके पास में दे रखा है 0.8, 0.083, टेम्परेचर कितना होगा 310। ये हुआ, इसको सॉल्व करते हैं तो ये वाली वैल्यू आती है 1.28 लीटर। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, for methane if atomization enthalpy is A and average bond energy of carbon hydrogen bond is B, then the relation between A and B. A और B के बीच में रिलेशन पूछा है, एक तो आपको एंथैल्पी दे रखी है, एटमाइजेशन एंथैल्पी दे रखी है, एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड उसकी बॉन्ड एनर्जी गिवन है। देखो ये हमारे पास में CH4, ये ब्रेक हो रहा है किसके अंदर, कार्बन प्लस 4 हाइड्रोजन। यहाँ पे जो एंथैल्पी होगी वो क्या होगी हमारी एटमाइजेशन एंथैल्पी, और ये एटमाइजेशन एंथैल्पी वो किसके बराबर होगी, इसमें कितने बॉन्ड प्रेजेंट है, carbon hydrogen, 4 carbon hydrogen bond present है। यहाँ पे एटमाइजेशन एंथैल्पी हमें क्या दे दी ए, ये 4, और कार्बन हाइड्रोजन की क्या दे दी बी, तो ए इक्वल टू क्या होगा 4B, then B equal to हमें कैलकुलेट करना होगा क्या होगा A by 4, B equal to हमारे पास क्या होगा ए बाई 4।
नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे दे रखी है एक रिएक्शन दे रखी है N two plus three S two change in two N S three और ये डेल्टा एस दे रखा है। The suitable condition for high yield of ammonia in above. यहाँ पे अमोनिया की ज्यादा यील्ड बनने के लिए क्या कंडीशन होगी? यहाँ पे बेटा हम लगाएँगे ली चैटलियर प्रिंसिपल। सबसे पहले हमारी जो रिएक्शन है वो एक्सोथर्मिक है एंडोथर्मिक, डेल्टा एच की वैल्यू क्या दे रखी है? नेगेटिव। नेगेटिव दे रखा तो क्या होगा? एक्सोथर्मिक। और एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है उसके लिए रिक्वायर्ड कंडीशन होती है लो टेम्परेचर। एक्सोथर्मिक के लिए फॉरवर्ड डायरेक्शन यानी अमोनिया फॉर्मेशन के लिए क्या कंडीशन होगी? Low temperature. टेम्परेचर की वैल्यू वहां पे क्या होनी चाहिए? लो, लो टेम्परेचर। दूसरी कंडीशन यहाँ पे प्रेशर की दे रखा है, प्रेशर का भी दे रखा है, तो यहाँ पे हम ये जानते हैं प्रेशर इंक्रीज करने पर, विथ इंक्रीजिंग प्रेशर, प्रेशर को इंक्रीज करने पर इक्विलिब्रियम उस डायरेक्शन में शिफ्ट होता है जहां पर नंबर ऑफ मोल्स कम हो। गैस के मोल जहां पे कम होगा उस डायरेक्शन में चला जाएगा। इधर देखते हैं गैस के कितने मोल है, 4, नाइट्रोजन अमोनिया में गैस के कितने मोल है, 2। प्रेशर इंक्रीज किया then equilibrium shifted toward less number of moles. तो आप ये जानते हो अमोनिया डायरेक्शन में लेस नंबर ऑफ मोल है, इसलिए कौन सी डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा? फॉरवर्ड डायरेक्शन में। ठीक है, तो कहां पर होगा? Low temperature and high pressure. Catalyst की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, याद है ना, आयरन और मॉलिब्डेनम लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, example of disproportionation reaction. Disproportionation reaction वो रिएक्शन होती है जहां पर एक एलिमेंट का ऑक्सीडेशन भी होता है और उसका उसी का क्या होता है? रिडक्शन। तो यहाँ पे हम देखेंगे इस वाले के अंदर देखेंगे हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, एच टू ओ टू है, तो हम ये जानते हैं ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड होता है, half open book like structure होती है इसकी, ऐसा होता है, ऐसा। कितना चार्ज होता है इसमें? माइनस। यहां पर ये माइनस वन से किसके अंदर जा रहा है? यहाँ पर ओ माइनस टू में, और यहाँ पे ये माइनस वन से किसमें जा रहा है? दोनों पे माइनस वन किसमें जा रहा है? Zero. Negative oxidation state decrease हुई है, इसका मतलब तो यहाँ पे क्या होगा? इसका ऑक्सीडेशन, और यहाँ पे नेगेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज हुई है, it means it gain electron, और जहां पे भी इलेक्ट्रॉन गेन होता है वहां पे हम जानते हैं क्या होता है? रिडक्शन। तो एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है, वो क्या होता है? Disproportionation redox reaction. नेक्स्ट देखिएगा, the chemical equation for formation of dihydrogen in the electrolysis of brine solution. बेटा ब्राइन सॉल्यूशन होता है सैचुरेटेड एक्वस NaCl solution, इसको बोल देते हैं ब्राइन सॉल्यूशन। ब्राइन सॉल्यूशन होगा जब इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे तो हमें पता है एक तो यहाँ पर होगा Na plus और दूसरा होगा Cl minus, और साथ में क्या प्रेजेंट होगा? वाटर।
कोई भी आयन का इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं तो वो अपने रेस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड पर जाकर डिपॉजिट हो जाता है, और जब भी वो अपने रेस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड पर जाकर डिपॉजिट होता है तो वो वहां पे न्यूट्रल हो जाता है। अब देखो यहाँ पे एक चीज और बता देते हैं, कैथोड पे हमेशा होता है रिडक्शन और एनोड पे हमेशा होता है ऑक्सीडेशन। रिडक्शन से कौन सा न्यूट्रल होगा, यानी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन से कौन न्यूट्रल होगा, Na plus. तो यहाँ पे दो कंडीशन है, या तो Na plus है वो न्यूट्रल हो, ये बनाए, या फिर वाटर है वो इलेक्ट्रॉन को गेन करके किसमें कन्वर्ट हो जाए, हाइड्रोजन में। इन दोनों में से एक रिएक्शन। रिएक्शन डिपेंड करती है इसके डिस्चार्जिंग पोटेंशियल पे, जिसका डिस्चार्जिंग पोटेंशियल की वैल्यू लो होती है प्रोडक्ट उसी के अकॉर्डिंग फॉर्म होता है। और बेटा आपको ये बता देते, वाटर और एस ब्लॉक का मेटल है तो discharging potential, discharging potential water का कम होता है किसकी कंपैरिजन में, as compare to S block metal. तो जिसका डिस्चार्जिंग पोटेंशियल कम होगा, डिस्चार्जिंग पोटेंशियल होगा होता है minimum required energy for the discharge of a particular ion on respective electrode is known as discharging potential. और जितना कम डिस्चार्जिंग पोटेंशियल रिक्वायर्ड होगा वही प्रोडक्ट बनाएगा। किसका डिस्चार्जिंग पोटेंशियल कम है, वाटर, तो वाटर के कारण कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, H2। और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन के कारण प्रोडक्ट कहां पर बनता है, कैथोड पे, तो कौन सा होगा, फोर्थ। ठीक है, आगे देखिए, reason for the blue colour solution of alkali metal form in liquid ammonia is. बेटा एल्कली मेटल को लिक्विड अमोनिया में जाते हैं तो अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन पेयर बना लेता है, जिसके कारण वो कलर शो करता है। ये एस ब्लॉक का याद करने वाला क्वेश्चन है, तो अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन के कारण वो क्या कर देता है, कलर। ठीक है, बकमिस्टर फुलरिन, ये पूछा number of 5 and 6 member rings present in Buckminster fullerene respectively is. Buckminster fullerene होता है कार्बन है, इसकी एलोट्रोपिक फॉर्म है, और इस एलोट्रोपिक फॉर्म में देखो क्या रहेगा, इस एलोट्रोपिक फॉर्म में 6 मेंबर प्रेजेंट होती है और 5 मेंबर रिंग प्रेजेंट होती है, 6 मेंबर और 5 मेंबर। यहाँ पे ये जो 6 मेंबर रिंग प्रेजेंट होती है इसके नंबर होते हैं 20 एंड 5 मेंबर रिंग प्रेजेंट होती है ये होते हैं 12। तो कितना हो गया, पहले कौन सी पूछी है, 5, 5 12 और 6 कितनी हुई, 20। आगे देखिएगा, IUPAC name of Cl CS2 CHE, इसका आईयूपीएसी नेम है, नंबरिंग करते हैं 1 2 3, तो क्या होगा 3 पर क्लोरो, सब्स्टिट्यूट कहां पर है 3 पे, तो क्या होगा 3 क्लोरो, 3 कार्बन क्या होता है प्रॉप, ये हो गया प्रॉप, और डबल बॉन्ड कहां पर है 1 पे ही है, प्रोपेन भी लिख सकते हो, फिर क्या लिख सकते हो 1 ene. Then option, correct option is third.
पेयर ऑफ इलेक्ट्रोफाइल स्पीसीज, देखो इलेक्ट्रोफाइल स्पीसीज कौन सी होती है, पाई बॉन्ड का ट्रांसफर होता है यहाँ पे, ये देखो इस टाइप से बनते हैं ना, पाई बॉन्ड ट्रांसफर होता है, यहाँ पे नेगेटिव आएगा, इसके ऊपर पॉजिटिव आता है, तो यहाँ पे पाई बॉन्ड होता है, पाई बॉन्ड ट्रांसफर के कारण ये वाले क्या होते हैं, बिहेव एज इलेक्ट्रोफाइल, जबकि यहाँ पर तो ये इलेक्ट्रोफाइल है लेकिन NH3 पे तो लोन पेयर प्रेजेंट है, लोन पेयर आने के कारण इलेक्ट्रोफाइल नहीं होती, ठीक है। ये एक रिएक्शन दे रखी है, इसमें ए एंड बी क्या होगा, देखो सबसे पहले आपको दे रखा है C S three C H two C H two B R, यहाँ पे हम लेते हैं एल्कोहलिक KOH, एल्कोहलिक KOH इसकी प्रेजेंस में हीट करते हैं, एल्कोहलिक KOH की, KOH की प्रेजेंस में हीट करते हैं तो यहाँ पे बेटा होता है एलिमिनेशन। पहले क्या हो जाएगा यहाँ पर एलिमिनेशन, यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होगी, एलिमिनेशन रिएक्शन से एल्किन का फॉर्मेशन होगा, तो क्या होगा C S three C S two double bond C H, गलत लिख दिया, ये वाला सी एस ये होगा, वैलेंसी कंप्लीट की। फिर एच बी आर के साथ में रिएक्शन करिए तो आयनिक रिएक्शन होगी, तो यहाँ पे क्या होगा, इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन है इस डायरेक्शन में जाएंगे तो इस पे नेगेटिव, इस पे क्या होगा पॉजिटिव, 2 डिग्री कार्बोकैटायन ज्यादा पॉजिटिव होता है इसलिए बी आर नेगेटिव इस पे जाके अटैक कर देगा, एस प्लस इस पे आकर जुड़ जाएगा। तो हमारे पास में क्या बनेंगे C S three C H B R और सी एस थ्री, तो कौन सा होगा सेकेंड ऑप्शन। नेक्स्ट देखिएगा, group of electric conductor substances, जो इलेक्ट्रिसिटी है उसका कंडक्टर कौन सा होता है, जनरल इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कौन करते हैं, जिसके पास में फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। तो हम ये जानते हैं कि, अ, एफई के पास तो फ्री इलेक्ट्रॉन लेकिन डायमंड के पास में नहीं होता, कॉपर के पास में लेकिन सॉलिड NaCl नहीं करता, एक्वस कंडीशन में कर सकता है due to flow of ion, solid condition में नहीं कर सकता। एल्यूमिनियम के पास में फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, मेटल होता है, ग्रेफाइट होता है, इसके पास में पाई इलेक्ट्रॉन के डिलोकलाइज होता है जिसके कारण ये कंडक्टिविटी शो करता है। तो कौन सा होगा थर्ड ऑप्शन। ये देखो concentration of fluoride ion present in water causing the tooth to become mottled. तो देखो टूथ है क्यों खराब होते हैं, फ्लोराइड वगैरह के कारण, उसके लिए कितनी कंसंट्रेशन होनी चाहिए ये बेटा याद रखने वाला 1.5 यानी मोर देन 1 ppm अगर फ्लोराइड है वो वाटर के अंदर आ जाता है तो उसके कारण हमारे दांत ही खराब होने लगते हैं।
यहाँ पे देखो the value of order of chemical reaction having K equal to इतना दे रखा है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन है के दे रखा हो तो यहाँ पर इसकी यूनिट देखते हैं, सेकंड इनवर्स। तो के की यूनिट क्या होती है, कंसंट्रेशन की पावर, ये होता है concentration power n minus one और सेकंड इनवर्स एन की वैल्यू कितनी रखी है आपने वन, वन माइनस वन जीरो, तो यहाँ पर वैल्यू सिर्फ क्या आएगी सेकंड इनवर्स। इसका मतलब एन की वैल्यू वन रखने पे ये वैल्यू आती है, मींस ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगी फर्स्ट वन। तो कौन सी ऑर्डर रिएक्शन होगी, फर्स्ट ऑर्डर। यानी जहां पर भी सेकंड इनवर्स आ गया वो कौन सी ऑर्डर रिएक्शन होती है, first order reaction. Depressant used for the separation of zinc sulfide and lead sulfide in froth flotation method is, देखो फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड वो यूज में लेते हैं हम सल्फाइड ओर्स के लिए, और वहां पर और भी सल्फाइड हो और उसमें प्रेजेंट इंप्योरिटी है वो भी सल्फाइड हो, तो वहां पर एक डिप्रेसेंट बनाते हैं जो उसका वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बनाकर हटा देता है। और यहाँ पर ये सोडियम साइनाइड ये मिलाएंगे तो ये सोडियम साइनाइड होता है, इसका वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बनाकर एक कंपोनेंट है उसको वाटर में डिजोल्व कर लेता है, दूसरा क्या करेगा फ्रॉथ फॉर्मेशन से हट जाता है। तो यहाँ पे कौन सा होगा, sodium cyanide. If atomic number of a metal is 26, then the calculate magnetic moment of M plus 2 in Bohr magneton will be. यहाँ पे हम देखते हैं Z equal to कितना गिवन है 26, और हम जनरल जानते हैं किसका होता है Fe का। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो आर्गन के बाद में आप देखोगे तो ये होगा three D six four S two. But question में हमें गिवन है ये कौन से ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, प्लस टू। Then टू इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रिमूव करोगे तो क्या जाएगा, Fe convert in Fe plus two. Then two electrons are removed from 4s. Then electronic configuration will three d six. D में number of orbitals, number of orbital होते हैं 6, इलेक्ट ऑर्बिटल होते हैं 5, नंबर कितने इलेक्ट्रॉन के 6, तो क्या होगा 1 2 3 4 5 6, ये हुआ। तो यहाँ पे नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन हमारे पास में कितने आ रहे हैं, नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन हो गए 4। एन को मैं नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन बोल रहा हूँ, कितने हो गए 4। मैग्नेटिक मोमेंट है, इसका फॉर्मूला होता है n into n plus two under the root Bohr magneton, ये होता है। तो n की वैल्यू कितनी बेटा रखनी है हमें 4, तो क्या रखेंगे 4, 4 प्लस 2, इसको सॉल्व करते हैं तो ये ऑलमोस्ट आता है 4.9 बोर मैग्नेटॉन। नेक्स्ट देखिएगा IUPAC name of NiCO4 coordination compound का है।
NiCO4, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स होता है तो पहले हम किसका नाम लिखते हैं, एक ही पार्ट है, आयनाइजेशन स्फीयर है नहीं, कोऑर्डिनेशन स्फीयर ही प्रेजेंट है। तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर में फर्स्ट हम लिगेंड का नाम लिखते हैं, देन आफ्टर मेटल का नाम लिखते हैं, और जो भी एंटिटी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर प्रेजेंट होती है they are written with their number, वो उनके नंबर के साथ में लिखा जाता है। तो यहाँ पे फोर सीओ प्रेजेंट है, सीओ को हम बोलते हैं कार्बोनिल, तो हम इसको क्या बोलेंगे, टेट्रा कार्बोनिल, टेट्रा कार्बोनिल। मेटल को लिखेंगे बेटा, न्यूट्रल और पॉजिटिव होता है तो, अ, जनरल नेम लिखा जाता है, निकल लिखेंगे। ऑक्सीडेशन नंबर कितना हुआ, जीरो। तो क्या हुआ, टेट्रा कार्बोनिल निकल जीरो। नेक्स्ट देखिएगा, the compound exhibiting highest reactivity towards SN1 reaction is, इनमें से कौन सा कंपाउंड होता है जो SN1 रिएक्शन के, अ, लिए हाईएस्ट रिएक्टिविटी शो करता है। देखो सबसे ज्यादा तो होता है थ्री डिग्री, उसके बाद में होता है टू डिग्री और उसके बाद में वन डिग्री। लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है। अब ये वाला तो हटता ही नहीं, सीएल पार्शियल डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेता, और ये वाला क्या होता है, बेंजाइल कार्बोकेटाइन। तो यहाँ पर आप बात करो थ्री डिग्री नहीं दे रखा हो तो थ्री डिग्री की के बाद में जो स्टेबिलिटी आती है वो बेंजाइल कार्बोकेटाइन की आती है, ड्यू टू रेजोनेंस ये बनता है यहाँ पे बेंजाइल कार्बोकेटाइन। तो ये सबसे ज्यादा स्टेबल है यहाँ पे। और SN1 रिएक्शन होती है टू पार्ट में होती है। फर्स्ट पार्ट में फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटाइन, और जिस कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है वो हाईली रिएक्टिविटी शो करेगा। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी है, बेंजाइल की, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे दे रखा है, ये रिएक्शन दे रखा है थ्री डिग्री हैलाइड है, वो रिएक्ट करके कौन सा मेजर प्रोडक्ट देता है इसके अंदर। तो यहाँ पे देखो ये थ्री डिग्री हैलाइड है, तो ये three degree halide Williamson ether, uh, process आपने पढ़ी होगी, तो उसके अंदर थ्री डिग्री वाला किसका फॉर्मेशन करते हैं, थ्री डिग्री वाले एल्कीन का फॉर्मेशन करते हैं। ये क्या बनाएंगे, एल्कीन। तो यहाँ पे देखो ये NaBr हटेगा और ये क्या होगा, यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होगी। एलिमिनेशन रिएक्शन के थ्रू क्या बना लेगा, एल्कीन। तो एलिमिनेशन रिएक्शन के थ्रू यहाँ पर Br निकलेगा, पास वाले से H प्लस निकलेगा, और एलिमिनेशन रिएक्शन से क्या देगा, थ्री, ये वाला, ठीक है। तो थ्री डिग्री हैलाइड होता है, वो एलिमिनेशन रिएक्शन शो करता है यहाँ पे एल्कोक्साइड के साथ में, सोडियम एल्कोक्साइड है, और यहाँ पे क्या बना लेगा, एल्कीन। और वन डिग्री होता तो ईथर का फॉर्मेशन। टॉलेन रिएजेंट, सिल्वर का अमोनिया के साथ में कॉम्प्लेक्स होता है, उसको हम बोल देते हैं टॉलन रिएजेंट।
अब देखिए यहाँ पे एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर पूछा है, ये फॉर्मिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, बेंजोइक एसिड है और ये एक एसिड दे रखा है। हमें जानते हैं एसिडिक स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है minus I effect. Acidic strength directly proportional है माइनस आई इफेक्ट, जिसका आई इफेक्ट ज्यादा होगा उसको देखो तो सबसे ज्यादा किसका होगा, डी का। तो सबसे पहले कौन सा आ गया, डी, उसके बाद में कौन सा होगा, फॉर्मिक एसिड, उसके बाद में बेंजोइक एसिड और सबसे लास्ट में कौन सा होगा, बी, एसिटिक एसिड। ठीक है, तो कौन सा होगा सबसे पहले डी, यहाँ पे डी आ रहा है, फिर ए, फिर सी और फिर क्या होगा बी। यानी एसिटिक एसिड होता है, वीक ऑर्गेनिक एसिड होता है। एनिमल स्टार्चेस, ये याद करने वाला ग्लाइकोजन होता है animal starch. Zwitterion, the compound exhibit zwitterion structure is, तो ये बनाता है, ये ज्विटर आयन बनाता है। एमिनो एसिड होते हैं वो ज्विटर आयन बनाते हैं, ये क्या होगा, SO3 नेगेटिव होगा, NH3 प्लस, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साथ में रहते हैं, वो क्या होगा, ज्विटर आयन। एमिनो एसिड का, एमिनो एसिड है वो ज्विटर आयन का फॉर्मेशन करता है। यहाँ पे रिएक्शन आपको दे रखी है, ए और बी है यहाँ पे बताना है। एनिलीन है, इसकी रिएक्शन NaNO2 और HCl इसके साथ में करवाते हैं तो यहाँ पे होता है डाइएजोटाइजेशन, यहाँ पे होगा डाइएजोटाइजेशन और यहाँ पर डाइजोनियम सॉल्ट इसका फॉर्मेशन होता है, ये होता है diazonium salt Na2Cl, diazonium chloride भी बोल सकते हैं। फिर Cu2Cl2 और HCl इसकी प्रेजेंस में यहाँ पे होती है सैंडमेयर रिएक्शन और यहाँ पर फॉर्मेशन होता है क्लोरोबेंजीन। तो पहला तो क्या होगा, डाइएजोटाइजेशन यहाँ पे हो रहा है, फिर क्या होगा, क्लोरोबेंजीन इसका फॉर्मेशन होता है। कौन सा होगा, फर्स्ट। क्लियर। आपका last question, the compound exhibiting intramolecular hydrogen bonding. Intramolecular क्या होता है, एक ही मॉलिक्यूल के अंदर हो रहा है, तो हम ये पढ़ के आते हैं क्या होता है, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ये हो गया ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है। यहाँ पर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में हाइड्रोजन आ जाता है। जब हाइड्रोजन 60 डिग्री या उससे कम होता है तो वहां पे पास में आने से इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। पूछा भी क्या है यहाँ पे, इंट्रामोलिकुलर, तो ये किसमें होती है, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में। कौन सा होगा, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, सेकंड वाला।
आप इसको अच्छे से सॉल्व कीजिएगा। All the very best.
Hello student, good morning. कैसे हो आप लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। तो मैं Devendra Agarwal, team maths CLC Sikar से। तो आपका जो STSE का एग्जाम हुआ था तो उसमें मैथ्स का जो सॉल्यूशन है वो भी मैं कराने जा रहा हूँ, तो आप लोग ध्यान से देखें। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 61। सबसे पहली बात क्या कहना चाह रहा है ये, the solution set of the equation x square plus x minus two equal to zero in roster form is. तो पहली बात तो इसका सॉल्यूशन निकाल लिया जाए। तो सॉल्यूशन क्या आएगा इसका, x square plus x minus two equal to zero, ये इक्वेशन अपने पास। तो इसके फैक्टर्स करोगे आप क्या आएंगे, x plus two into x minus one equals to zero. तो एक्स की वैल्यू क्या क्या आ रही है, एक तो आ रही है माइनस टू और एक आ रही है प्लस वन। तो इसका सॉल्यूशन सेट क्या होगा अपना, माइनस टू कॉमा वन। तो option number one is correct. ठीक है, चलें आगे next question number two. If A equal to x comma y comma z and B contains element one and two, then the number of relation from set A to set B. तो नंबर ऑफ रिलेशन पूछ रहा है आपसे, तो क्या होता है आपको पता है, यदि सेट ए है उसमें मान लो एम एलिमेंट्स हैं and set B contains n elements, then total number of relation from set A set to set B क्या होता है अपना, बोलो, ये होता है अपना टू की पावर एम इंटू एन। तो यहाँ पर आपके पास number of elements in set A कितना है थ्री और बी में कितने हैं टू, तो टू थ्री जा सिक्स, तो टू की पावर कितना आंसर आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। ठीक है, चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर कौन सा ऑप्शन सही है, थर्ड। चलते हैं आगे next question number sixty three, the value of three sine pi by six sec pi by three, इसका वैल्यू पूछ रहे हैं तो इसको तो कर लो आराम से आप, कोई दिक्कत नहीं है ना। थ्री साइन पाई बाई सिक्स कितना है बोलो, one by two, sec pi by three cos pi by three का रेसिप्रोकल, तो कितना हो जाएगा ये आपका sec pi by three cos pi by three कितना हो गया आपका रूट थ्री बाई टू, तो two by root three minus four into sine five pi by six कितना हो जाएगा, ये एंगल किसमें सेकंड क्वाड्रेंट में, इसको आप लिख लो साइन वन एट्टी माइनस थीटा, तो कितना हो जाएगा साइन, इसको लिख सकते हो आप साइन पाई बाई सिक्स, सही है ना, pi minus pi by six करोगे कितना आ जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स, और साइन वन एट्टी माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा, तो it is equals to sine pi by six, और कॉट पाई फोर कितना होता है आपका बेटा वन, तो कुल मिला के अपना आंसर क्या आ गया फोर इंटू हाफ, और ये कितना हो गया टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो ये कितना बचा रूट थ्री, तो कितना आंसर आ जाएगा root three minus two pi by six, one second, sec pi by three था क्या, ओहो सेक पाई बाई थ्री कितना वन बाई टू होगा ना, वन बाई टू, तो कितना आंसर आ जाएगा इसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 क्या कहना चाह रहा है इसमें ये, the value of three sine pi by six sec pi by three minus this. तो सबसे पहली बात क्या करेंगे अपन बताओ, three into sine pi by six की वैल्यू कितनी हो गई one by two, sec pi by three कितना हो गया अपना one upon cos pi by three, और कॉस सिक्सटी कितना होता है अपना वन बाई टू, तो रेसिप्रोकल क्या हो गया two minus four into sine five pi by six कितना हो गया साइन वन एट्टी माइनस थर्टी डिग्री, यानी कि sine pi minus pi by six कितना हो जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स आएगा ना लौट कर, तो कितना आ जाएगा अपना साइन पाई बाई सिक्स।
और ये कितना हो गया अपना वन, कॉट फोर्टी फाइव कितना होता है वन होता है, तो साइन पाई बाई सिक्स कितना हो गया वन बाई टू, तो one by two into four, और यहाँ पर कितना आ रहा है देखना सॉल्व करके, ये आ रहा है थ्री, तो थ्री माइनस टू कितना आंसर आ जाएगा वन आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर टू। चलें आगे, eighty four, sixty four, sixty four question में क्या कह रहा है, the argument of the complex number this. तो देखो बेटा पहले तो अपन क्या कर लें, इस कॉम्प्लेक्स नंबर को थोड़ा सा रेशनलाइज कर लें, सिंप्लीफाई कर लें, तो क्या मिलेगा मेरे को वन प्लस आयोटा से ऊपर नीचे आप मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा नीचे, नीचे तो आ गया वन माइनस आयोटा का स्क्वायर, और ऊपर क्या आ जाएगा वन प्लस आयोटा का स्क्वायर प्लस टू आयोटा, तो कितना वैल्यू आ जाएगा इसका, वन से वन कैंसिल आउट हो गया तो क्या बचा टू आयोटा, और नीचे कितना हो गया वन प्लस वन टू, तो क्या बचा अपना आयोटा बचा। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर लिखा हुआ है आपके सामने, ये क्या लिखा हुआ है zero plus iota, one iota कह सकते हो आप इसको। तो क्या हो गया आर्ग्यूमेंट क्या आ जाएगा इसका b upon a tan inverse, यानी कि कितना हो गया पाई बाई टू, तो ऑप्शन नंबर फोर। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव क्या कहना चाह रहा है ये, one upon eight factorial plus one upon nine factorial बराबर है x upon ten factorial, then find the value of x. तो क्या करोगे बताओ, पहले एलसीएम ले लिया जाए, तो इनका एलसीएम लोगे तो कितना आएगा बोलो, नाइन फैक्टोरियल आ जाएगा। अब एट फैक्टोरियल से डिवाइड, डिवाइड करूंगा जब मैं किसको, नाइन फैक्टोरियल को, तो क्या मिलेगा मेरे को नाइन प्लस यहाँ तो कितना मिल गया वन इक्वल्स टू में क्या लिखा हुआ है एक्स अपॉन में टेन फैक्टोरियल। तो देखो अब नाइन प्लस वन तो कितना हो गया टेन हो गया, अपॉन में क्या है नाइन फैक्टोरियल इक्वल टू में एक्स अपॉन में, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ प्यार से टेन इंटू नाइन का फैक्टोरियल। अब ये नाइन फैक्टोरियल से नाइन फैक्टोरियल कट जाएगा, टेन टेन जा हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरी हंड्रेड आ गई। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन आ रहा है इसका। ठीक है, चलें आगे, next question number sixty six, in an arithmetic progression if mth term is n and nth term is m, where m is not equal to n, then pth term क्या होगा इसका। तो कुल मिला के मेरे को फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस मिल जाए तो मैं कोई भी टर्म निकाल सकता हूँ एपी का। चलो तो कॉमन डिफरेंस और फर्स्ट टर्म निकालते हैं। तो mth term क्या दे रखा है अपने को n, तो टी एम कितना दे रखा है n, और नेक्स्ट टी एन क्या दे रखा है m। चलो करते हैं सॉल्व इसको। तो यहां से तो क्या मिलेगा मेरे को, देखो आप a plus m minus one into d बराबर एन, और ए प्लस यहां से क्या मिलेगा a plus n minus one into d बराबर एम। ठीक है, अब इसको आप माइनस कर दोगे इसमें से, तो माइनस करोगे तो क्या मिलेगा आपको माइनस माइनस माइनस, तो क्या मिल गया यहाँ से m minus n into d equals to n minus m. तो क्या है, they are same but opposite in sign, तो डी की वैल्यू तो कितनी आ गई कैंसिल आउट होने के बाद minus one, because m is not equal to n, तो अपन कैंसिल आउट कर सकते हैं नीचे ले जाकर। ठीक है, तो यहाँ से मिल रहा है d equal to minus one, तो डी की वैल्यू माइनस वन यहाँ रखो आप, तो ए का वैल्यू कितना मिल रहा है चेक करो, तो a minus m plus one हो जाएगा ये sign change equal to n, तो यहाँ से मेरे ख्याल से ए का वैल्यू आ रहा है m plus n minus one. ठीक है, तो m plus n minus one आ गया ए, और कॉमन डिफरेंस आ गया माइनस वन। तो एक काम करूं मैं अब क्या निकालना है मेरे को, एम पी टर्म, तो टी पी इक्वल टू क्या आ जाएगा, A plus P minus one into D. तो ए की वैल्यू कितनी आई थी अभी, M plus N minus one, और पी तो पी है अपना, और कॉमन डिफरेंस कितना आया था अभी, माइनस का वन। तो क्या हो जाएगा देखना जरा, माइनस का पी आ जाएगा और वन से वन कैंसिल आउट, तो क्या मिल गया, m plus n minus p. Which option is correct, m plus n minus p, option number 2। चलते हैं आगे, next question number 67। The distance between parallel lines this and this is, parallel lines के बीच में डिस्टेंस क्या होगा ये, है ना। तो एक काम करो आप, आपको पता है y इक्वल टू, दोनों लाइंस आप देखो ध्यान से क्या है, पैरेलल हैं। इसका स्लोप क्या है लाइन का, m1 कितना है यहाँ पर, माइनस फिफ्टीन अपॉन एट, और इसका भी स्लोप क्या है, माइनस फिफ्टीन अपॉन एट। तो बोथ लाइंस आर पैरेलल। तो एक काम करो आप, सबसे पहले तो दोनों को कन्वर्ट कर लेता हूं मैं ना, y equal to m x plus c. तो क्या आ जाएगा यहाँ से, y equal to m x plus c minus fifteen upon eight x plus thirty four upon eight, और सेकंड लाइन क्या हो जाएगी अपनी, y equal to minus fifteen upon eight x minus thirty one upon four, thirty one upon eight. ठीक है, ये मैंने क्या कर लिया, कन्वर्ट कर लिया स्लोप फॉर्म में। अब मेरे को बताओ डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइंस क्या होता है अपना, डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइंस होता है अपना mod of c one minus c two upon में under the root of one plus m square. ये पढ़ाया आपने अच्छे से, दोनों का स्लोप क्या है, सेम एम। तो c one minus c two बताओ कितना हो जाएगा बच्चों, c one minus c two का मतलब कितना हो गया, thirty four upon eight minus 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 क्या हो जाएगा, प्लस, ये भी माइनस का है, तो c one minus c two कितना हो गया, c one plus c two में कन्वर्ट हो गया, और नीचे क्या है, one upon under the root of one plus m square. M कितना है इसमें, एम है आपका ये रहा माइनस फिफ्टीन अपॉन एट, तो एम स्क्वायर यानी कि टू ट्वेंटी फाइव अपॉन कितना जाएगा, सिक्सटी फोर। तो इसको आप सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। कर लो यार हम सॉल्व इसको, ठीक है, चलें आगे, चलो next 68, the radius of the circle this is, इस सर्कल का रेडियस क्या होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि एक्स स्क्वायर प्लस वाई, इसको कन्वर्ट कर लो आप, या तो सीधे सीधे ना छोड़ो, कन्वर्ट कर लो है ना, या बताऊं पूरा, दोनों तरीके सही है ना, या तो कन्वर्ट कर लो इसको x प्लस फोर का सेंटर रेडियस फॉर्म में, x प्लस फोर का whole square minus sixteen plus y plus five का whole square minus twenty five minus eight equal to zero. तो क्या आ गया रेडियस, इसमें सेंटर भी मिल गया आपको एक बार में और रेडियस भी मिल गया। इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन आ गया, which is whole square of seven. तो रेडियस कितना आ गया, सेवन। बाकी आप इससे ना करना चाह रहे, इससे नहीं करना चाहते तो आप ऐसे भी कर सकते हो, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero, general form of circle है ना। जनरल इक्वेशन ऑफ सर्कल क्या होता है, ये होता है, और रेडियस क्या होता है इसका, equal to under the root of g square plus f square minus c, है ना। जो भी आपको अच्छा लगे है ना, उस मेथड से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लें। चलें आगे, चलो नेक्स्ट चलते हैं question number 69, the equation of set of points which are equidistant from the points this and this. तो लेट कर लो आप पॉइंट, लेट कर लो एक general point P x comma y comma z.
इसका डिस्टेंस दोनों से क्या है, इक्वल, तो इसको मान लेते हैं अपन पॉइंट ए, इसको मान लेते हैं बी, तो क्या हो जाएगा P A equal to P B और ऑल्सो पी ए का square equal to P B का स्क्वायर। तो क्या करोगे आप, डिस्टेंस को इक्वल करना है बस आपको, तो x माइनस वन का whole square plus y minus two का whole square plus z minus three का होल स्क्वायर इक्वल टू में क्या आ गया, x माइनस थ्री का whole square plus y minus two का whole square plus z plus one का होल स्क्वायर। सही है, दोनों तरफ से x square y square z square cancel out हो जाएंगे और आपको एक्स वाई जेड में एक इक्वेशन मिल जाएगी जो एक है ना, कर लोगे आराम से। चलें आगे, चलो कर लोगे सॉल्व आराम से कर लोगे ना। यहां से क्या मिलेगा, माइनस का टू एक्स, यहाँ माइनस का four z, four y sorry, यहाँ से माइनस का सिक्स जेड, और कांस्टेंट क्या आएगा one plus four plus nine, तो कितना हो गया नौ और चार तेरह और एक चौदह है ना, तो प्लस का फोर्टीन। सेम आप यहाँ सॉल्व कर लेना, तो कितना आ जाएगा ये nine plus four thirteen, thirteen plus one fourteen, ठीक है। और क्या मिलेगा, माइनस का सिक्स एक्स माइनस का फोर वाई प्लस का टू जेड, तो सॉल्व कर लोगे आराम से। फोर्टीन से फोर्टीन कैंसिल आउट हो गया, फोर वाई से फोर वाई कैंसिल आउट हो गया, जेड को सॉल्व कर लेना आप, कर लोगे। चलें आगे next question number seventy, limits. तो देखो लिमिट का क्वेश्चन है ये, तो आप देखो ध्यान से, तो वन को जब वन को जब आप रखोगे इसमें तो ये क्या बन रही है, जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, और जीरो बाई जीरो फॉर्म के लिए आपके पास एक ब्रह्मास्त्र है क्या, एल एच रूल। आप क्या लगा सकते हो इसमें, एल एच रूल। तो एल एच रूल क्या कहता है अपने से, जब भी जीरो बाई जीरो या इन्फिनिट बाई इन्फिनिट का फॉर्म बने तो आप क्या कर लो, ऊपर नीचे डिफरेंशिएट कर लो, है ना। तो लिमिट एक्सटेंडिंग टू वन, ऊपर तो क्या आ जाएगा डिफरेंशिएशन इसका, x to the power n का डेरिवेटिव होता है, क्या होता है याद है, x to the power n का डेरिवेटिव होता है अपना n इंटू एक्स की पावर n माइनस वन। तो क्या आ जाएगा फिफ्टीन इंटू एक्स की पावर फोर, फोर्टीन, और वन का क्या हो गया डेरिवेटिव जीरो, कांस्टेंट है ना इसलिए, और नीचे कितना आ जाएगा टेन इंटू एक्स की पावर नाइन, ये आ गया, और बाकी डेरिवेटिव जीरो। फिफ्टीन अपॉन टेन को बाहर निकाल लो, जो कि अपना कैंसिल आउट होने के बाद कितना आ जाएगा फाइव बाई टू, है ना, फाइव टू टेन और फाइव थ्री फिफ्टीन, अच्छा थ्री आएगा ऊपर, क्या आएगा थ्री बाई टू, और लिमिट क्या होगी अपनी, लिमिट एक्सटेंडिंग टू क्या है वन, ऊपर कितना हो जाएगा एक्स की पावर फाइव और वन रखो वन आ गया, तो आंसर क्या आ जाएगा थ्री बाई टू। तो लिमिट क्या आ जाएगी three by two, that is option number second. चलते हैं आगे next question number seventy one, the derivative of f x this is. तो डेरिवेटिव निकालना है अपने को एट एक्स बराबर वन, तो क्या हो जाएगा बोलो, f dash x, f dash x आ जाएगा आपका वन का डिफरेंशिएशन जीरो, एक्स का वन, देन टू एक्स, अगला three x square, four x cube, और लास्ट जो टर्म होगा उसका डेरिवेटिव क्या आएगा फिफ्टी, पावर आगे आ जाएगी और पावर में से एक कम एन माइनस वन, तो कितना आ गया फोर्टी नाइन। तो अपने पास डेरिवेटिव कुछ ऐसा आ रहा है। अब अपने को चाहिए एफ डैश कितना, एक्स इक्वल टू वन पर, तो जहां जहां एक्स वहां वहां वन रख देंगे, तो जहां भी आप एक्स दिख रहे हो वहां पे वन रखोगे तो यहां से एक्स बिल्कुल गायब हो चुका होगा, और आपके सामने जो सीरीज है वो क्या बन रही है one plus two plus three up to फिफ्टी। तो आपको ये पता है कि फर्स्ट फिफ्टी नेचुरल नंबर्स का सम क्या होता है, तो आपको उसके लिए याद रखना पड़ेगा कि फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स का सम क्या होता है, और वो होता है n into n plus one upon two, where n is जितने भी आपको नेचुरल नंबर का सम चाहिए वो। तो sum of first n natural numbers होता है अपना n into n plus one by two. तो एन कितना है यहाँ पर फिफ्टी, तो fifty into fifty plus one upon two कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा fifty one into fifty upon two. कर लोगे इसको सॉल्व, है ना, टू फाइव फाइव जीरो आ गया। तो कर लोगे इसको, बारह सौ पच्चीस आ रहा है, कितना आ रहा है ये बारह सौ पचहत्तर है ना, one two seven five first option आ जाएगा ना। कर लोगे, चेक कर लेना कैलकुलेशन आराम से, ठीक है। चलें आगे next seventy two, if two fair coins one rupee coin and two rupee coin को टॉस किया गया एक साथ और कह रहा है देन सैंपल स्पेस क्या होगा। ये तो सिंपल क्वेश्चन है, दो हेड आ सकते हैं, दोनों टेल आ सकते हैं, आप पहले पे हेड दूसरे पे टेल, पहले पे टेल दूसरे पे हेड, ठीक है ना। पहला दूसरा कौन, एक तो वन रुपी कॉइन और दूसरा टू रुपी कॉइन, ठीक है। चलें आगे, चलो next seventy three question number, the number of all one one functions defined from set A to A where A कितना है अपना वन टू थ्री। तो देखो दो सेट, एक सेट ए है और उस खुद का खुद से ही करना है कि आपने क्या आपने को फंक्शन डिफाइंड, और इसमें एलिमेंट्स क्या है वन टू थ्री, तो नंबर ऑफ वन वन फंक्शन आने हैं। तो आप बताओ मेरे पास इसके पास इसके लिए कितने ऑप्शन है मैच करने के लिए, तीन। तो पहले वाले के पास ऑप्शन है तीन, दूसरे वाले के पास कितने बचे, दो रह जाएंगे क्योंकि पहला तो ऑलरेडी मैच हो चुका है और अपने को चाहिए नंबर ऑफ वन वन फंक्शन इसलिए, ठीक है ना। और लास्ट वाले के पास कितने हो गए बोलो, एक, तो कितने total number of one one function आ जाएंगे इसमें सिक्स। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर फोर। चलें आगे, चलो next question number seventy four, the number of binary operations on the set A comma B. दो एलिमेंट्स अपने पास और आपको पता है नंबर ऑफ बाइनरी ऑपरेशन कैसे निकालते हो आप, n to the power n square where n is the number of elements in the set. तो कितने एलिमेंट्स हैं इसमें, दो हैं, तो क्या आ जाएगा टू की power two square that is two की पावर फोर, कितना हो जाएगा सिक्सटीन, सही है। तो कितना आंसर आ जाएगा अपना सिक्सटीन। चलें आगे next, the value of tan inverse root three minus this. सबसे बड़ी बात है आईटीएफ जो चैप्टर है आपका, यानी कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, इसमें सारा जो खेल है वो रेंज का है। आपको पता होना चाहिए कि इनवर्स फंक्शन की रेंज क्या होती है। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं, टेन इनवर्स की रेंज होती है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, और सेक इनवर्स की रेंज होती है अपनी जीरो से पाई, ठीक है ना। अब एक बात ये भी बता दूं आपको मैं, सेक इनवर्स की रेंज होती है जीरो से पाई, ठीक है। अब देखो where pi by two is excluded है ना, क्योंकि पाई बाई टू पे क्या होता है, कॉस क्या होता है अपना जीरो होता है, सेक इनवर्स नॉट डिफाइंड है इसलिए। तो जीरो से पाई है रेंज। तो एक बात बताओ मेरे को आप, छोटी सी एक बात बताओ आप कि जब आप टेन इनवर्स रूट थ्री है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें तो कितना आ गया सीधे सीधे अपना वैल्यू बोलो कितना आ गया, ये आ जाएगा pi by three minus sec inverse negative है वैल्यू, तो किस क्वाड्रेंट में देगा आपको, सेकंड क्वाड्रेंट में। और टेन इनवर्स सेक इनवर्स में टू, टू वैल्यू किसकी होती है, जब कॉस क्या होगा सिक्सटी डिग्री, यानी कि सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होगी टू, तो कितना देंगे अपन पाई माइनस पाई बाई थ्री। तो कितना आंसर आ जाएगा बेटा देखो, ये आ जाएगा तुम्हारा two pi by three minus pi, तो माइनस का पाई बाई थ्री आ रहा है क्या, है ना, माइनस का पाई बाई थ्री आ गया, two pi by three minus pi, तो माइनस का पाई बाई थ्री आ जाएगा बिल्कुल। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ऑप्शन नंबर सेकंड सही होगा। चलें आगे, चलो next, the value of sine inverse sine three pi by five. तो वही इनवर्स का क्वेश्चन आ गया, दोबारा से ध्यान से रखेंगे, ध्यान रखना है अपने को क्या कि साइन इनवर्स की जो रेंज होती है वो क्या होती है, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू होती है। तो माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू होती है इसकी रेंज, और ये जो थ्री पाई बाई फाइव है it does not belong to this range, है ना, three pi by five does not belong to this range, क्योंकि थ्री पाई बाई फाइव का मतलब कितना हो गया, पाई बाई फाइव में नहीं थर्टी सिक्स डिग्री, तो वन हंड्रेड एट हो जाता है, ये एक सौ आठ डिग्री हो जाता है, जो कि इस रेंज से बाहर है। तो पहले को अपने को इस रेंज, अपने को इस एंगल को रेंज में लाना पड़ेगा। तो क्या लिखूंगा मैं इसको बताओ, साइन वन एट्टी माइनस कितना, टू पाई बाई फाइव। अब ये आ गया रेंज में, क्योंकि साइन वन एट्टी माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, और अपना जो थ्री पाई बाई फाइव है वो कन्वर्ट कर लिया मैंने pi minus two pi by five लिखकर, तो ये कितना हो गया अब साइन टू पाई फाइव। अब चेक करो क्या ये अब आ रहा है अपनी रेंज में, बिल्कुल अब आ रहा है ये रेंज में, क्यों, क्योंकि ये कितना डिग्री हो गया seventy two degree, which is in our range. तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू पाई बाई फाइव हो जाएगा। आगे समझ बात, तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। चलें आगे नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77। 77 क्या कह रहा है ये, if A equals to cos alpha minus sine alpha sine alpha और cos alpha, A plus A dash क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, then the value of alpha. तो एक काम करें आप ए प्लस ए डैश करें, तो देखो बेटा जब ए प्लस ए डैश निकालोगे आप तो क्या होगा इसमें डिफरेंस है ना, रो तो किसमें चेंज होंगे आपके कॉलम में, और कॉलम चेंज होंगे रो में। क्या, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, किसी भी आपको आव्यूह का परिवर्त ज्ञात करना है तो क्या करेंगे आप, उसका रो को कॉलम में, कॉलम को रो में चेंज कर लोगे। तो जब रो को कॉलम में चेंज करके आप ऐड करोगे तो कॉस अल्फा कॉस अल्फा तो कितना हो जाएगा, टू कॉस अल्फा, और यहाँ क्या चला जाएगा ए डैश में, साइन अल्फा इधर चला जाएगा और माइनस अल्फा यहाँ आ जाएगा, तो साइन प्लस माइनस साइन क्या हो जाएगा जीरो। ऐसे यहाँ पर भी क्या आ जाएगा जीरो, और यहाँ क्या आ जाएगा टू कॉस अल्फा। और ध्यान से देखो ये जो मैट्रिक्स आपको दिखाई दे रही है इसमें से टू कॉस अल्फा कॉमन ले लूं मैं पूरे में से, ये मैट्रिक्स है ये वो नहीं है, है ना डिटर्मिनेंट कि आप दो बार कॉमन ले रहे हो, ध्यान रखें ये वाली बात, गलती नहीं करनी है ऐसी। तो तो क्या हो गया है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गई, और ये किसके इक्वल कह रहा था, ये क्या है आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, तो इसका मतलब टू कॉस अल्फा कितना हो जाएगा वन आ जाएगा। तो टू कॉस अल्फा यदि वन आ जाएगा इक्वल टू में, तो इसका मतलब अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से वैल्यू कितनी आ जाएगी बताओ, कॉस अल्फा यदि वन बाई टू है तो अल्फा कितना हो जाएगा पाई बाई थ्री। सही है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है, चलें आगे। चलो 78 क्या कह रहा है, this is a square matrix if, simple question है, जब m इक्वल टू एन होगा तब ये क्या बन जाएगी square matrix. Next question number सेवेंटी नाइन क्या कह रहा है ये, if area of triangle is this with vertices this this is, then the value of k. तो आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल की बात चल रही है, तो आप स्टेयर्स मेथड यूज कर लो इसमें। तो हाफ मॉड ऑफ, ये है मॉड और डिटरमिनेंट, डिटरमिनेंट नहीं, अपन कर लेते हैं स्टेयर्स मेथड यूज। तो क्या हो जाएगा, two minus six five six K four, जहां से कहानी शुरू वहीं कहानी खत्म। तो यहाँ पे टू कॉमा माइनस सिक्स है ना, और ये एरिया दे कितना रखा है अपने को, थर्टी फाइव स्क्वायर यूनिट्स, तो अपने को के की वैल्यू निकालनी है। तो देखो टू इंटू थर्टी फाइव कितना हो गया, सेवेंटी, और ये मॉड का जो साइन है, जो मॉडुलस का साइन है, this is, this represent mod है ना, ये मॉड का साइन है, क्योंकि एरिया कभी नेगेटिव नहीं हो सकता ना, इसलिए। तो मॉडुलस जब आप उठाओगे तो क्या लगाओगे यहाँ पे, प्लस और माइनस दो साइन आ जाएंगे, और इसको आप सॉल्व कर लो तो कितना हो गया, देखो इसको इससे मल्टीप्लाई करना होता है, पता है ना ये तो स्टेयर मेथड, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, टू सिक्स ट्वेल्व प्लस फाइव फोर ट्वेंटी माइनस का सिक्स के, और इसमें से माइनस करना है क्या, इनको मल्टीप्लाई करते हुए ऐसे, है ना। तो कितना हो जाएगा, फाइव सिक्स या थर्टी, तो कैसा हो जाएगा ये प्लस का, माइनस का कितना हो जाएगा सिक्स के, और माइनस का कितना हो जाएगा एट। तो सॉल्व कर लो इसको आप, क्या दिक्कत है। तो माइनस का तो ट्वेल्व के आ गया, और कितना हो गया देखो fifty, sixty, sixty two, sixty two minus eight कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर, और फिफ्टी फोर को वहां लेके जाओगे आप तो माइनस का फिफ्टी फोर आ गया, प्लस का प्लस माइनस कितना हो गया सेवेंटी। इसको आप सॉल्व कर लो, कैलकुलेशन चेक कर लेना बेटा एक बार आप, है ना, कैलकुलेशन चेक कर लेना। तो यहाँ से क्या आ जाएगा के का वैल्यू माइनस ट्वेल्व के इक्वल टू कितना आ गया, या तो सिक्सटीन आएगा, है ना, एक मिनट, टू सी जा ट्वेल्व, फाइव फोर जा ट्वेंटी, माइनस सिक्स के, थर्टी माइनस सिक्स के माइनस एट, टू माइनस सिक्स फाइव सिक्स, अच्छा फाइव फोर है ये, यहाँ पे क्या है फाइव फोर है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा फाइव फोर और के फोर है फिर, अब ठीक है ना, तो इसका मतलब टू फोर जा एट आएगा यहाँ पर, यहाँ पे क्या आएगा टू फोर जा एट है ना, मैं करे थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ मार्कर, यहाँ पर एट आ जाएगा और सिक्स के की जगह आ जाएगा फोर के, ये आ जाएगा फोर के, थर्टी और ये फोर, ठीक है। तो कितना आ गया ये सॉल्व करके, चलो इसको हटाओ, कितना आ गया ये अब माइनस का टेन के और आगे एट से एट कैंसिल आउट हो गया, कितना हो गया फिफ्टी, तो फिफ्टी इसको भी हटाओ यहाँ से इस लाइन को, है ना, तो फिफ्टी, फिफ्टी को वहां लेके जाओगे तो क्या आ जाएगा ये minus fifty plus minus seventy, तो के की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से, के की वैल्यू हो जाएगी क्या बचेगी तो प्लस ट्वेंटी, प्लस ट्वेंटी यानी कि माइनस का टू, और दूसरा जब माइनस लोगे तो माइनस का one twenty, minus one twenty upon two, minus का ट्वेल्व तो प्लस का ट्वेल्व आ जाएगा, तो माइनस टू और प्लस ट्वेल्व है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर फोर्थ है इसका ठीक। बाकी कैलकुलेशन आप चेक जरूर कर लें अच्छे से, है ना। चलो आगे चलें, Question number 80, the value of the determinant this. देखो इसमें क्या करोगे आप, वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट निकालनी हो तो आप कोशिश करें कि इसमें प्रॉपर्टीज का यूज ज्यादा कर लें, जिससे कि आपको कैलकुलेशन ज्यादा ना करनी पड़े। एक तरीका तो ये है कि हो जाओ शुरू एक बार लेके कॉपी पेन है ना, अपना पेपर सॉल्व करना शुरू करो, आ जाएगा आपका आंसर, कोई दिक्कत नहीं है। बट आप इसमें प्रॉपर्टी यूज करोगे ना तो आपके आंसर जल्दी आ जाता है थोड़ा सा, बस ये है बात, है ना। तो देखो क्या करोगे आप, या तो देखो एक तरीका तो क्या है, पहले आप ए कॉमन ले लो, बी कॉमन ले लो और सी कॉमन ले लो, ठीक है ना। तो ए कॉमन ले लो आप सी वन से, बी कॉमन ले लो सी टू से और सी कॉमन ले लो आप सी थ्री से। तो यहाँ बचेगा A, A plus B, B, C, B और बी प्लस सी, इस तरीके से बचेगा। या फिर आप क्या करो, सीधे सीधे इसमें अप्लाई कर दो, are to को चेंज कर लो, R two minus R one minus R three, ठीक है ना। तो इससे आपको क्या मिल जाएगा, देखो ए इक्वल टू आपके सामने आ जाएगा, ये ए स्क्वायर, ये बी सी, ये A C plus C square, ये ए बी, ये B square plus B C, ये आ गया सी स्क्वायर। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो ये तो जीरो हो गया, और जब इसमें से आप इन दोनों को घटाओगे तो बी स्क्वायर तो कैंसिल आउट हो जाएगा, लेकिन माइनस का कितना आ जाएगा, टू बी सी। ऐसे यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए सी से ए सी कैंसिल आउट हो जाएगा और माइनस का क्या आ जाएगा, टू सी स्क्वायर, है ना, टू सी स्क्वायर ये आ जाएगा, ठीक है। अब एक काम करो, आप माइनस का टू सी कॉमन ले लो इसमें से पूरे में से, तो माइनस टू सी कॉमन लोगे, माइनस टू सी कॉमन लोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस टू सी कॉमन लिया, एक काम करो कॉमन ले ही लो आप, है ना, कॉमन ले लो, इसमें से ए कॉमन ले लो, सी टू से बी और सी थ्री से सी, तो एक तो ए बी सी बाहर कॉमन ले लो आप, और सेकंड जो रो है, सेकंड रो से आप कॉमन ले लो क्या, माइनस टू सी, तो माइनस टू सी कॉमन लोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का टू और ये सी का हो जाएगा स्क्वायर। तो कुल मिला के आपके सामने क्या बचने वाला है, ए जीरो बी, यहाँ से आपने बी कॉमन लिया है तो यहाँ बचेगा सी और यहाँ बचेगा B square plus B C था ना ये, और यहाँ भी बचेगा बी प्लस सी, सही है ना, बी कॉमन लिया है आपने, और सेकंड से आपने टू बी सी पूरा ले लिया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन, अगेन यहाँ पे सी कॉमन लिया आपने तो ए प्लस सी, यहाँ क्या वन और यहाँ क्या बचेगा सी, सही है। आपको कॉमन लेना ही पड़ेगा थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए ना, आप यहाँ पर भी कॉमन ले लेते तो अच्छा रहता, क्या ए यहाँ से, बी यहाँ से, सी यहाँ से, है ना, आर सी वन से ए, सी टू से बी और सी थ्री से सी कॉमन लेंगे, थोड़ा इजी हो जाएगा बस, और तो कुछ नहीं है, ठीक है। तो चलें आगे, चलो देखो तो नेक्स्ट जो स्टेप है वो क्या है अपना, माइनस का two A B C square, और अंदर क्या बचा हुआ है आपके सामने ये, तो आप एक काम करो, एक और इसमें लगाओ, C two changes to C two minus C three, तो उससे क्या मिल गया आपको, देखो जरा, ए जीरो बी C minus C cancel out हो जाएगा, क्या बचेगा सिर्फ माइनस का ए, वन माइनस वन क्या हो गया जीरो, और इसमें से कैंसिल आउट करोगे क्या आ जाएगा बी, सही है ना। तो क्या बचा लास्ट में, बस ए प्लस सी, वन और सी, ये बचेगा। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, या तो आप सीधे सिंप्लीफाई कर लो, है ना, वन के लिए ओपन कर दो, तो वन के लिए ओपन करेंगे तो क्या हो जाएगा, कर लोगे अब तो एक्सपेंड इसको, क्या होगा प्लस माइनस प्लस माइनस, तो माइनस का बनाएगा जो इसको क्या बना देगा पॉजिटिव, और वन के साथ क्या आएगा ए बी, और ये भी प्लस का ए बी, तो टू ए बी आ गया, तो कुल मिला के टू टू जब फोर, क्या आएगा answer four A square B square C square, ठीक है ना। इसको आप ऐसे सिंप्लीफाई कर सकते हो आप, ठीक है। चलें आगे, तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा जो भी है देख लेंगे आप, पहला ही आ रहा है ऑप्शन ना। चलें आगे नेक्स्ट 81, इफ y बराबर this then the value of this. अपने को सेकंड डेरिवेटिव निकालना है ना, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है किसका, y का, तो करो इसको डिफरेंशिएट आप, तो single dash first difference first derivative क्या आएगा, देखो y का डिफरेंशिएशन कर रहा हूं विद रिस्पेक्ट टू x, तो dy upon dx आ गया, यहां पर क्या आ जाएगा a cos x minus b sin x, cos का डिफरेंशिएशन क्या होता है बच्चों माइनस sin x, ठीक है। एक बार और डिफरेंशिएट कर दो आप इसको, तो y डबल डैश क्या हो जाएगा, इस बार cos का क्या हो जाएगा माइनस साइन, तो माइनस यहाँ आ जाएगा, और sin का क्या होगा cos x, तो यहाँ पे cos x minus sin common ले लो इसमें से, तो अंदर क्या नजर आएगा, नजर आएगा आपको a sin x plus b cos x, और a sin x plus b cos x पहले से था और वो क्या बन जाएगा y, तो यहाँ पे कुल मिला के क्या कन्वर्ट हो गया ये y में, तो आप कह सकते हो कि इसको इधर ले आओगे तो आपको नजर आएगा y डबल डैश प्लस y बराबर जीरो, तो इसका जो सम है वो क्या आने वाला है जीरो आएगा, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड सही होगा। चलते हैं आगे next 82, differentiation of sine square x with respect to e की पावर cos x, तो क्या करोगे आप, लेट कर लो है ना, u equal to sine square x और v equals to e to the power cos x। तो ये बताओ मेरे को u इक्वल टू क्या है साइन स्क्वायर x, और u को डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू v, तो अपने को फाइंड करना है du by dv। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं निकालूंगा du by dx और यहां निकालूंगा मैं dv by dx, ठीक है। सिंपल है, आपने को du by dx निकालना है और dv by dx निकालना है ना, पैरामीट्रिक फंक्शन में पढ़ा पढ़ाया हुआ है ना डिफरेंशिएशन में, तो क्या आ जाएगा बताओ, du by dx तो क्या आ जाएगा आपका साइन स्क्वायर x का डिफरेंशिएशन, वैसे तो आप याद रखो सीधे क्या साइन टू एक्स और कॉस स्क्वायर x का माइनस साइन टू एक्स। ये नहीं है कि मैंने बोला साइन स्क्वायर x का डिफरेंशिएशन क्या होता है साइन टू एक्स और कॉस स्क्वायर x का होता है कॉस टू एक्स, ऐसे नहीं करना है, साइन स्क्वायर x का साइन टू एक्स और कॉस स्क्वायर x का माइनस साइन टू एक्स, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बताओ, two sine x into cos x और टू साइन कॉस क्या होता है अपना साइन टू एक्स, तो ये तो हो गया साइन टू एक्स है ना। चलो next dv upon dx क्या आ जाएगा बताओ, नीचे वाले का डिफरेंशिएशन e की पावर x का क्या होता है e की पावर x और चेन रूल से cos x का क्या हो जाएगा फिर माइनस साइन एक्स, ठीक है। और अपने को क्या करना है, इन दोनों का डिवाइड करना है, तो एक काम करो ना, इसको कन्वर्ट करने की जरूरत ही नहीं है, इसका मतलब है ना, मत करो इसको कन्वर्ट, सही है ना, क्योंकि कैंसिल आउट हो रहा है ना साइन से साइन, तो साइन से साइन कैंसिल आउट कर दो, क्या आंसर आ रहा है देखो जरा, du by dv आ गया आपका Two sine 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 cancel out हो जाएगा तो क्या बचेगा टू कॉस एक्स, और ई की पावर को ऊपर ले जाओगे तो ई की पावर माइनस कॉस एक्स। तो ऑप्शन है कोई टू कॉस एक्स, कैसा है माइनस का है ना, माइनस का टू कॉस एक्स और ई की पावर कॉस एक्स, यानी कि इन्होंने नीचे रखा है, कोई बात नहीं, ऑप्शन नंबर थर्ड आ जाएगा। चलें आगे, next question number 83, the integration of the function this, इसका अपने को इंटीग्रेशन करना है तो आपको याद होगा, पहले तो क्या करो आप 25 बाहर ले लो इसमें से, ये चलो लिख देता हूं मैं एक बार पहले, 9 minus twenty five x square d x, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा वन अपॉन में 25 आप बाहर लोगे अंडर रूट से तो क्या आ जाएगा one by five, under root के अंदर क्या बच गया थ्री बाई फाइव का होल स्क्वायर बन जाएगा यहाँ पे, और माइनस का एक्स स्क्वायर। अब आपको दिख रहा होगा क्या बन रहा है, one upon under the root of a square minus x square, और ये क्या होता है sine inverse x upon a, क्या होता है sine inverse x upon a, तो एक्स अपॉन में कितना आ जाएगा ए आ जाएगा, ए का वैल्यू कितना है थ्री बाई फाइव, तो क्या हो जाएगा फाइव एक्स बाई थ्री, तो इसका आंसर क्या आएगा one by five sine inverse five x by three, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर सही होगा, ठीक है। चलें आगे, चलो 84, इसमें क्या करना है आपको, देखो, देखो आप क्या करो उसको टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो नीचे वाले का डेरिवेटिव बन गया ऊपर वाला, तो क्या लिख सकते हो इसको आप, नीचे वाले का ऊपर वाला क्या है डेरिवेटिव, तो इसका आंसर क्या आएगा सी सीधे L N of x square plus one, ये तो क्या है ऑलरेडी पॉजिटिव है तो कोई दिक्कत नहीं है, मॉड लगाने की जरूरत ही नहीं है। बाहर कौन है वन बाई टू, और इसमें लिमिट क्या लगानी है आपको अब टू से थ्री, तो कितना आंसर आ जाएगा बताओ, एल एन थ्री रखोगे तो कितना आ जाएगा L N ten minus lower limit put करोगे आप तो टू टू जा four, four plus one five minus L N five, तो कितना आ जाएगा L N ten upon five कितना हो गया टू, तो कितना आंसर आ गया हाफ एल एन टू, कितना आंसर आ जाएगा हाफ एल एन टू। चलें आगे, the number of arbitrary constants contained in the particular solution of the equation क्या होता है zero. Next 86, a homogeneous differential equation of the form this one can be solved by making substitution. आपको बस ये बताना है क्या सब्स्टिट्यूट करना है, तो आपको दिखाई दे रहा है dx upon dy की फॉर्म है, x की जगह क्या कर दो आप vy, ठीक है। चलें next, the vertices of a triangle are A, B and C, the area of triangle is, ये आपने वेक्टर थ्री डी में देखा है क्या, एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है तो एक काम करो ना आप सीधे सीधे ए बी वेक्टर निकाल लो और ए सी वेक्टर निकालो, ठीक है ना, A B vector A C vector दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट कर दो, दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट से क्या निकाल लो एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा बताओ, एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी क्या लिख सकते हो आप, हाफ Mod of A B cross A C, तो हाफ मॉड लेना है अपने को, A B cross A C, A B cross A C क्या हो जाएगा बताओ, आई जे के, ठीक है। तो A B, A B vector क्या आएगा, करके दिखाऊँगा मैं आराम से। ये कितना है वन वन वन, बी कितना है इसमें वन टू थ्री, और सी कितना है टू थ्री वन। तो ए बी वेक्टर क्या आएगा बताओ, ए बी वेक्टर आएगा वन माइनस वन जीरो, तो यहाँ तो आ जाएगा जीरो, टू माइनस वन कितना आएगा वन, तो यहाँ क्या वन, सही है ना, और थ्री माइनस वन कितना आएगा टू, तो यहाँ टू आ गया। अब ए सी वेक्टर कितना आ जाएगा बताओ, two minus one one, three minus one two, और वन माइनस वन अगेन जीरो, ये आ गया। अब इनका क्रॉस प्रोडक्ट करो, फिर उसका इसका मैग्नीट्यूड भी लेना है आपको, ठीक है ना। तो हाफ क्या आ जाएगा मैग्नीट्यूड ऑफ दिस, करो उसको सॉल्व। तो आई के साथ तो क्या आएगा जीरो माइनस फोर, तो माइनस का फोर आई कैप। जे के साथ क्या आएगा जीरो और माइनस का टू, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो प्लस का टू जे। के के साथ क्या आएगा जीरो माइनस का वन, तो माइनस का के कैप। तो यहाँ से क्या आ गया अपने पास हाफ ऑफ इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर वन, तो कितना आ गया ये half of under the root of twenty one. Clear, तो half of root twenty one, option number जो फर्स्ट, ठीक है। Next come to question number twenty eighty eight, let let the vectors A vector and B vector such that A का मैग्नीट्यूड दे रखा है अपने को और बी का मैग्नीट्यूड दे रखा है, and we have to find out what the angle between A and B. तो एक काम करो ना, ए क्रॉस बी क्या है यूनिट वेक्टर है, तो ए क्रॉस बी यदि यूनिट वेक्टर है तो ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड यदि वन है तो कितना हो गया ये A B sine theta equal to one, और ए और बी का मैग्नीट्यूड कितना दे रखा है आपको थ्री और ये रूट टू बाई थ्री, ठीक है। क्या निकालना है अपने को थीटा, तो निकाल लोगे आराम से आप, वन बाई रूट टू, तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा बेटा पाई बाई फोर आ जाएगा, है ना, वन बाई रूट टू यानी कि पाई बाई फोर। चलें आगे next question number eighty nine, if two times of probability of A equal to probability of B equal to five by thirteen और probability of A when B has already occurred, तो probability of A when B has already occurred क्या होता है अपना probability of A intersection B upon में प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन ये तो दे रखा है अपने को कितना टू अपॉन फाइव, और probability of A intersection B ये है अपने पास जो निकाल रहे हैं अभी अपन, और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितना देखा है अपने को फाइव बाई थर्टीन, तो ये हो गया फाइव बाई थर्टीन। तो probability of A intersection B कितना आ गया यहाँ से, probability of A intersection B आ गया, मल्टीप्लाई करोगे फाइव से फाइव कैंसिल आउट, तो टू बाई थर्टीन आ गया। अब probability of A union B निकालना है तो क्या कर लोगे बताओ, probability of A union B equal to हो जाएगा सम ऑफ, है ना, एडिशन थ्योरम प्रोबेबिलिटी की क्या कहती है अपने से, P A plus P B minus probability of A intersection B. तो कर लोगे यहाँ से P A plus P B तो कितना हो जाएगा three times of P A, तो थ्री टाइम्स ऑफ पी ए और माइनस दिस, तो क्या हो जाएगा three times of P A, P A बोले तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कितना है Five by twenty six minus probability of ये टू बाई थर्टीन, इसको सॉल्व कर लोगे आप आराम से। चलें आगे, चलो last question, question number 90, two events A and B will be independent if, आपको पता होना चाहिए दो इवेंट्स यदि इंडिपेंडेंट हैं तो क्या होता है अपना probability of A intersection B equal होता है पी ए इंटू पी बी, और यदि दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं तो उनका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट भी होता है, इंडिपेंडेंट होता है, तो इसका मतलब क्या हो गया, आप फर्स्ट ऑप्शन को चेक करें ना, तो P A dash into B dash क्या है अपना, P A dash into P B dash है ना, एक ही बात है, बार लगा दो आप, डैश लगा दो, तो ये क्या हो गया वन माइनस पी ए, क्योंकि यदि ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट हैं तो ए, ए बार और बी बार भी इंडिपेंडेंट इवेंट होंगे, ये आपने पढ़ा हुआ है ना, वन माइनस क्या हो जाएगा पी बी, तो कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट होगा, ठीक है। तो ये था आपका, इसके बाद ये लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये था आपका बेटा STSE का मैथ्स का सॉल्यूशन, तो इसको आप अच्छे से कर लें, कोई डाउट आता है तो पूछ सकते हैं। Thank you.